स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और मैं लेकर के आ गया हूं आपके लिए 15 मार्च से 31 मार्च तक पूछे गए MP patwari के जीके और साइंस के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न डिटेल में जानकारी के साथ में। अगर आगे आपका एग्जाम है तो ये वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। साथ ही साथ में ये वीडियो MP police, mpsi one रक्षक के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। वीडियो थोड़ा सा लंबी हो सकती है, इसलिए आपको टू एक्स स्पीड पर करके इस वीडियो को देखना है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारे के सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण हैं। आइए चलते हैं सीधे प्रश्नों की ओर और अब आपके प्रश्न स्टार्ट होते हैं।
था बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो सही आंसर है होशंगाबाद। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है। ठीक है, स्थापना की बात करते हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट में देखते हैं तो इसकी स्थापना 1977 में की गई थी। इसका क्षेत्रफल है 518 वर्ग किलोमीटर। ठीक है, और ये तेंदुआ, चीतल और बाघ के लिए प्रसिद्ध है। ये एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृषि आय पर कर कौन लगाता है, यह पूछा गया था, तो राज्य सरकार के द्वारा कृषि आय पर कर लगाया जाता है। अब ये कौन से आर्टिकल में है, आइए देख लेते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट में। एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करें तो अनुच्छेद 246 में कृषि आय पर कर के बारे में बताया गया है और कृषि आय पर जो कर है वो राज्य सूची का विषय है, इसलिए इस पर राज्य सरकार कर लगाती है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कवक से होने वाली बीमारी कौन सी है? देखिए तो ऑप्शन हमको नहीं मिल पाए हैं, लेकिन कवक से कौन-कौन सी बीमारी होती है वो सब हम आपको बता देते हैं। इनमें से एक ही ऑप्शन जो है वो आपको मिला होगा परीक्षा में। तो गंजापन, दाद खाज, हाथी पांव और एथलीट फुट, ये सभी बीमारियां जो हैं वो कवक की वजह से होती हैं, फंजाई की वजह से ये बीमारियां होती हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न था आज की सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? प्रश्न का सही आंसर है पचमढ़ी, यानी कि पचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। चलिए एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं। तो मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में पचमढ़ी स्थित है। इसकी ऊंचाई 1100 मीटर है और ये कटोरे के आकार की है, इसलिए इसे सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। देखिए आकार वगैरह पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि एक बार छिंदवाड़ा का पूछा गया था कि कौन से घाटी की जो संरचना है वो घोड़े के नाल के जैसी है, तो वो छिंदवाड़ा था, और इसकी भी आकृति पूछी जा सकती है। तो याद रखिएगा जो पचमढ़ी है उसकी आकृति कटोरे के समान है। देखिए एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी दे रहे हैं, जिससे इससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न अगर आपकी परीक्षा में बने तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व करें। अभी आपका फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों तक शेयर करना है। कल वाले वीडियो पे बहुत कम व्यूज आए थे, इतना मेहनत करते हैं हम आपके लिए, कम से कम अपने दोस्तों के पास तो शेयर कर ही सकते हैं आप, है ना। चलिए लाइक भी करेंगे, कमेंट भी करके बताएंगे कि कैसी लग रही है आपको हमारी सीरीज। चलिए, तानसेन समारोह कहाँ पर मनाया जाता है? पहले भी हमने आपको जो एग्जाम एनालिसिस कराया था तानसेन समाधि और तानसेन समारोह के बारे में पूरी जानकारी दी थी। देखिए वही आपको यहाँ पर देखने को मिल गया है। ठीक है, तो बिल्कुल पूरा का पूरा आपको देखना है एग्जाम एनालिसिस, क्योंकि इसका आपको आगे फायदा मिलने वाला है। तो ग्वालियर में स्थित है तानसेन समारोह, जो ग्वालियर में मनाया जाता है। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में तानसेन का मकबरा स्थित है। ठीक है, मोहम्मद गौस का मकबरा भी यहीं ग्वालियर में ही स्थित है और ये दोनों मकबरे जो हैं वो ग्वालियर के हजीरा नामक स्थान पर स्थित है। पूछा जा सकता है, डीप करेंगे तो पूछेंगे कि ग्वालियर में भी कहाँ पर है, तो हजीरा नामक स्थान पर स्थित है। यहीं पर तानसेन समारोह मनाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में बिटकॉइन पर कितना कर लगाया जाता है? ठीक है, आज यहाँ से इकोनॉमिक्स से भी प्रश्न बने हैं, तो प्रश्न का सही आंसर है 30%। अब ये करंट अफेयर का प्रश्न था, आइए एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं।
तो 2022-23 के बजट में क्रिप्टो करेंसी पर 30% टैक्स लगाया गया है और जो बिटकॉइन है वो एक तरह की क्रिप्टो करेंसी है, इसलिए इसका आंसर बन जाएगा 30%, बिल्कुल इसका सही आंसर होगा। भारत की वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण है। इन्हीं के द्वारा जो है ये टैक्स लगाया गया है 30% क्रिप्टो करेंसी पर, ठीक है। चलिए, मध्य प्रदेश में कुल कितने आयुध कारखाने हैं? तो मध्य प्रदेश में कुल 6 आयुध कारखाने हैं। मध्य प्रदेश पूछा है तो भारत पूछ सकता है। तो भारत में कुल 41 कारखाने हैं आयुध कारखाने, जिसमें 9 प्रशिक्षण संस्थान हैं, 3 क्षेत्रीय विपणन केंद्र हैं और 5 क्षेत्रीय सुरक्षा नियंत्रक है, ठीक है। तो, तो पूछा जा सकता है, डीप प्रश्न पूछेंगे तो पूछेंगे कितने सुरक्षा नियंत्रक कितने हैं और मतलब क्षेत्रीय कारखाने कितने हैं। तो ये सारी जानकारी हमने आपको यहाँ पर दे दी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र में कुल कितने जनजाति समूह हैं? तो देखिए यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। तो महाराष्ट्र राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति की कुल जनसंख्या यहाँ पर दी गई है, जो कुल आबादी का 9.3% है, ठीक है। महाराष्ट्र में अनुसूचित जनजाति की सूची एसटी कास्ट लिस्ट महाराष्ट्र में 47 से अधिक जातियां और उप जनजातियां यहाँ पर पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं। भोपाल की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था पूछा गया है। तो इसका सही आंसर है जो भोपाल की जामा मस्जिद है उसका निर्माण कुदसिया बेगम के द्वारा करवाया गया था। कब करवाया गया था? इसका निर्माण 8वीं शताब्दी में हुआ था। अब यहाँ से एक डीप प्रश्न बन सकता है कि जो भोपाल की जामा मस्जिद है इसके चारों तरफ जो खंभे बने हैं उनको क्या कहते हैं? तो चारों कोनों पर बने हुए खंभे को हुजरे कहा जाता है। याद रखिएगा, चारों कोनों पर जो खंभे बने हुए हैं उन्हें हुजरे कहा जाता है, याद रखिएगा। दिल्ली की जो जामा मस्जिद है 1650 में शाहजहां के द्वारा जो है दिल्ली की जामा मस्जिद बनवाई गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दाब का एसआई मात्रक पूछा गया तो दाब का एसआई मात्रक जो है पास्कल होता है, आप सबको पता है, ठीक है। उद्योगों से निकलने वाले धुएं से कौन सा प्रदूषण होता है? तो वायु प्रदूषण होता है। देखिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, इसके बाद में हम आपको बताएंगे कि एक एक सब्जेक्ट से कुल कितने प्रश्न आए हैं और इस शिफ्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है, वो हम आपको लास्ट में बताने वाले हैं, ठीक है। चलिए, उद्योगों से वायु प्रदूषण होता है। लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए उस पर किसका लेप किया जाता है? तो एल्यूमिनियम का लेप किया जाता है, आप सबको पता है। एल्यूमिनियम नहीं, यहाँ पर जिंक होगा, टाइपिंग में थोड़ा सा जो है यहाँ पर एरर हो गया, यहाँ पर जिंक कर लीजिएगा, ठीक है। जिंक का जो है लेप चढ़ाया जाता है, जिंक जेड एन, जिंक का सूत्र जेड एन होता है, ठीक है। तो जिंक का लेप किया जाता है और इस प्रक्रिया को हम गैल्वनीकरण कहते हैं। प्रक्रिया भी पूछी जा चुकी है, ठीक है। तो गैल्वनीकरण इसको हम कहते हैं। चलिए अगले देखिए, मिट्टी में उपस्थित केचुए मिट्टी की उर्वरक क्षमता को, अब ऑप्शन दिया होता घटा देते हैं, बढ़ा देते हैं, नष्ट कर देते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा कि बढ़ा देते हैं। अब देखिए एक एक्स्ट्रा फैक्ट पूछा जाता है कि केचुए को किसान मित्र भी कहा जाता है। ऑप्शन दिया जाएगा, दिया रहेगा इनमें से किस सूक्ष्म जीव को किसान मित्र कहते हैं, तो याद रखिएगा जो केचुए होते हैं उन्हें हम किसान मित्र कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पर्वत पर चढ़ने के बाद पर्वतारोहियों को सांस लेने में दिक्कत होती है क्यों? प्रश्न का सही आंसर है ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन की कमी के कारण। ऊपर जैसे जैसे जाते जाते हैं ऑक्सीजन में कमी होती जाती है, ठीक है। इस वजह से जो है पर्वतारोही होते हैं उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, ठीक है। आगे बढ़ें।
देखिए आदर्श गैस समीकरण पूछा गया था कि आदर्श गैस समीकरण कौन सा होता है, तो पीवी बराबर एनआरटी जो है वो आदर्श गैस समीकरण है, ठीक है। एक ग्राम प्रोटीन में कुल कितनी ऊर्जा मुक्त होती, कुल कितनी ऊर्जा मिलती है, तो चार किलो कैलोरी ऊर्जा जो है वो एक ग्राम प्रोटीन से हमको मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न था कि प्रोटीन का निर्माण किससे होता है, तो प्रोटीन का निर्माण एमिनो एसिड से होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है स्वच्छ भारत योजना कब शुरू की गई, तो 2 अक्टूबर 2014 को बापूजी की जयंती पर ही स्वच्छ भारत योजना शुरू की गई, जिसके पाँच वर्ष दो हज़ार मतलब कि 2 अक्टूबर 2019 को पाँच वर्ष पूरे हुए थे, ठीक है। चलिए
हुआ यह पूछा जा रहा है तो राजपूत एवं मुगल जो है मिश्रित शैली जो है, राजपूत और मुगल की मिश्रित शैली से ये जो है ये दतिया का किला बना हुआ है, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी देखते हैं। तो यह दतिया शहर के पश्चिमी किनारे पर एक अलग चट्टान पर स्थित है। यह राजपूत वास्तुकला के साथ मुगल वास्तुकला का भी प्रतिनिधित्व करता है। यह इसको बनाया किसने था पूछा जा सकता है, तो यह राजा वीर सिंह देव द्वारा निर्मित निर्मित सभी बावन महलों में से सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध है। इसे आसानी से दूर से देखा भी जा सकता है। अब एक जो मंदिर वाला प्रश्न बनेगा दतिया से, वो भी देख लीजिए। तो पीताम्बरा पीठ माता का मंदिर कहाँ पर है, तो ये दतिया जिले में स्थित है। यह प्रश्न आगे आपसे आपके एग्जाम में आगे पूछा जा सकता है, तो आपको याद करके जाना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हम प्रश्न भी बताते हैं, प्रश्न के साथ साथ में कौन सा प्रश्न आगे बन सकता है वो भी हम आपको बताते हैं, इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, आज का अगला प्रश्न देखते हैं। तो मध्य प्रदेश का दक्षिणतम जिला कौन सा है? अब हम यहाँ पर दक्षिणतम बताएंगे, उत्तरतम, पूर्वतम, पश्चिमतम सारा आपको बता देंगे। आज दक्षिणतम पूछा है तो आगे आपसे अन्य भी पूछ सकते हैं। तो सबसे दक्षिणतम जिला जो है वो बुरहानपुर है। चलिए उत्तरतम की बात कर लेते हैं, तो सबसे उत्तरी जिला भिंड है। सबसे पश्चिमी जिला आपका अलीराजपुर है, जहाँ की जो आपकी लिटरेसी रेट है वो सबसे कम है, इकतीस परसेंट है, ये भी आप देख लीजिए। सबसे पूर्वी जिला सिंगरौली है, इसे ऊर्जा राजधानी भी कहते हैं, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली कहते हैं। मामा जी ने इसे सिंगापुर बनाने की बात कही थी, अब पता नहीं सिंगापुर बनाया नहीं बनाया वो सिंगरौली वाले जाने, ठीक है ना। चलिए तो ये चारों कोनों पर स्थित जिले हमने आपको बता दिए हैं। अब इनमें से आगे आपसे एक प्रश्न बन सकता है, कल या परसों जब हम एनालिसिस कराएंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि इनमें से और कौन सा प्रश्न आया, क्योंकि व्यापम एक पॉइंट पकड़ लेता है फिर उससे लगातार प्रश्न जो है पूछता रहता है, इसीलिए हम एक प्रश्न पढ़ाते हैं उसके बारे में आपको अतिरिक्त जानकारी भी दे देते हैं। चलिए अन्य जानकारी देखते हैं। तो सबसे गर्म स्थान पूछा जा सकता है, सबसे गर्म स्थान खजुराहो है और खरगोन को भी सबसे गर्म स्थान माना गया है, ठीक है। सबसे ठंडा स्थान पूछा जा सकता है तो सबसे ठंडा स्थान पचमढ़ी है, ये भी आप साथ साथ में पढ़ लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मांडू के जहाज महल का निर्माण कब किया गया है, ऐसा प्रश्न पूछा गया है मांडू के जहाज महल, या कोई कह रहा है मांडू के छप्पन महल का निर्माण कब किया गया है, तो दोनों चीजें आपको हम बता देंगे। तो देखिए अगर मांडू के जहाज महल की बात करते हैं तो मांडू के जहाज महल का निर्माण चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ के बीच में किया गया है। और अगर छप्पन महल की बात की जाए तो छप्पन महल सोलहवीं शताब्दी में बना था, ठीक है। छप्पन महल से बताया जा रहा है कि छप्पन महल से प्रश्न पूछा गया था कि कौन सी शताब्दी में बना था, तो छप्पन महल सोलहवीं शताब्दी में बना था। और जहाज महल का पूछा गया तो जहाज महल आपका चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ के बीच में है। इन दोनों में से एक ही प्रश्न आया था। लेकिन और जानकारी हम आपको देते हैं मांडू के महल के बारे में, कौन कौन से महल हैं, कब कब इनका निर्माण हुआ। तो देखिए जो जहाज महल, इस महल का निर्माण सन चौदह
से 1500 के बीच गयासुद्दीन गयासुद्दीन द्वारा करवाया गया था। अब ये प्रश्न आपका बनेगा कि जहाज महल को किसने बनवाया था, आगे आपको देखने को मिलेगा मांडू से सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि आज छप्पन महल पूछा है तो कल जहाज महल पूछेंगे, फिर रानी का महल कहाँ पर है, ये सारा आपको बताया जाएगा। देख लीजिए मांडू में और कौन कौन से महल है, तो रानी रूपमती का महल, बाज बहादुर का महल, जहाज महल, अशरफी महल, जामा मस्जिद, ठीक है, होशंग शाह का मकबरा सहित कुछ कुल जो पांच जो महल हैं या फिर पांच जो इमारतें हैं वो अभी नाजुक हालत में हैं। ये पांच इमारतें आपका कहाँ पर हैं, तो यहाँ पर मांडू में स्थित है। और ये जो आपका जामा मस्जिद वाला प्रश्न है ना, दो तीन बार पूछा जा चुका था जामा जामा मस्जिद वाला प्रश्न इसी MP patwari के एग्जाम में, ठीक है। चलिए, मध्य प्रदेश में तिघरा बोटिंग क्लब कहाँ पर स्थित है ये पूछा गया है, तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। ग्वालियर से आज दो प्रश्न आया है, तो ग्वालियर में जो है तिघरा बोटिंग क्लब स्थित है। कुछ जानकारी आपको दिखाते हैं, देखिए। तो तिघरा जलाशय किस नदी पर है पूछा जाएगा, तो तिघरा जलाशय सांक नदी पर स्थित एक मीठे पानी का जलाशय है। यह ग्वालियर मध्य प्रदेश भारत से तेईस किलोमीटर दूर स्थित है और शहर को मीठे पानी की आपूर्ति करने में सबसे बड़ी भूमिका निभाता है। यह बांध अपने शिखर पर 24 मीटर ऊंचा और 1341 मीटर लंबा है, ये ध्यान रखिएगा। कुछ अन्य प्रश्न बनेंगे ग्वालियर से, देख लीजिए। तो ग्वालियर के किलों को किलों का जिब्राल्टर कहा जाता है, और ये प्रश्न अभी सबसे पहले यही प्रश्न पूछा गया था कि ग्वालियर के किले को मतलब किस किले को किलों का जिब्राल्टर कहा जाता है, किलों का रत्न कहा जाता है, तो वो ग्वालियर का है। अब देखिए ग्वालियर का जब प्रश्न बन रहा है तो देखिए ग्वालियर के अन्य कौन से प्रश्न बनेंगे, तो आज आपसे तिघरा डैम पूछ लिया है। आप पूछेगा कि एकमात्र सूर्य मंदिर जो मध्य प्रदेश में स्थित है वो मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, तो आपका मध्य प्रदेश में ग्वालियर में जो है सूर्य मंदिर स्थित है, ठीक है, जो कोणार्क के सूर्य मंदिर की नकल है। अब आपसे आगे पूछा जाएगा, ठीक है। सिंधिया पैलेस आपसे पूछा जा चुका है, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न अगर ग्वालियर से या किसी भी स्थान से रिलेटेड आते हैं तो उस स्थान के बारे में और कौन कौन सी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो भी हम आपको साथ में बता देते हैं, ठीक है। इसीलिए आपका ये चैनल सबसे अलग है। देखिए, भारत सरकार द्वारा वर्तमान में कितने वर्ष में राजकोषीय घाटे का लक्ष्य रखा गया, यानी कि जो भारत सरकार है उसका वर्तमान में राजकोषीय लक्ष्य कितना रखा गया, राजकोषीय घाटे का लक्ष्य कितना रखा गया है, इसका आंसर है छह दशमलव चार रखा गया है दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस वित्तीय वर्ष के लिए राजकोषीय घाटे का लक्ष्य। अब अगले वर्ष का भी आपसे पूछा जा सकता है, तो देख लीजिए वित्त वर्ष 2022-23 के लिए संशोधित अनुमान में वित्त मंत्री ने राजकोषीय घाटे का लक्ष्य 6.4% रखा है, ठीक है, जो कि बजट अनुमान के मुताबिक ही है। हालांकि अगले वित्त वर्ष के लिए इसे घटाकर 5.9% कर दिया गया है। तो कोई भी आपसे पूछ ले, वर्तमान का पूछे 6.4, अगले वर्ष का पूछे तो 5.9, दोनों आपको यहाँ पर याद हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कमलापति महल किस जिले में स्थित है, तो भोपाल में स्थित है कमलापति महल। चलिए कुछ जानकारी देख लीजिए। तो कमलापति महल भोपाल स्थित एक महल है जिसका निर्माण 1722 में हुआ था। यह भोपाल की सबसे बड़ी झील और छोटी झील के बीच पुल पर जो है स्थित है। इसका नाम रानी कमलापति के नाम पर रखा गया है, जो गिन्नौरगढ़ के प्रमुख गौड़ शासक निजाम शाह की रानी थी। राजमहल को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा राष्ट्रीय महत्व के स्मारक के रूप में घोषित किया जा चुका है। ये आपको कमलापति जो है महल के बारे में आपको जानकारी दे दी। अब देख लीजिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा, भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके रानी कमलापति कर दिया गया है। याद रखिएगा ये प्रश्न बन सकता है क्योंकि करंट का है और चर्चा में बना हुआ है, ठीक है। अब देखिए रानी कमलापति जो रेलवे स्टेशन है, जो आपका हबीबगंज जिसे अब रानी कमलापति कहते हैं, इसका निर्माण किसने किया है, ये पहले प्रश्न पूछा जा चुका है। तो बंसल ग्रुप के द्वारा इसका निर्माण किया गया है और ये आईएसओ सर्टिफाइड जो आपका स्टेशन है, जो आपका हबीबगंज रेलवे स्टेशन या फिर रानी कमलापति रेलवे स्टेशन है। याद रखिएगा आगे कहीं ना कहीं ये प्रश्न टकराने की प्रबल संभावनाएं हैं। आगे बढ़ते हैं।
इनमें से कौन सी जो आपकी 600 मेगावाट की बिजली परियोजना इनमें से कौन सी है? ऑप्शन में ही दिया होता संत सिंगाजी ताप विद्युत गृह जो है वो 600 मेगावाट की करंट अफेयर का यह प्रश्न है। अब ये करंट अफेयर से प्रश्न कहाँ से आया, कब ये प्रश्न बना था, आइए देख लेते हैं। तो देखिए, श्री संत सिंगाजी ताप विद्युत गृह की इकाई नंबर एक ने बनाया नया रिकॉर्ड। अब इसने नया रिकॉर्ड बनाया, इसलिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में आया है। देखिए, मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी के अंतर्गत संचालित श्री सिंगाजी ताप विद्युत परियोजना की 600 मेगावाट क्षमता की एक यूनिट से 150 दिनों से लगातार बिजली का उत्पादन हो रहा है और ये एक नया रिकॉर्ड है, इसलिए यह प्रश्न आपके एग्जाम में आया है। ठीक है, 600 मेगावाट की विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये आपकी संत सिंगाजी विद्युत परियोजना खंडवा में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न था कि एक राज्यपाल को एक से अधिक राज्य की जिम्मेदारी किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई, यानी कि एक एक जो राज्यपाल है उसको एक से अधिक राज्य की जिम्मेदारी दी जा सकती है। ये कौन से संविधान संशोधन द्वारा कब जोड़ा गया? तो 1956 के संविधान के संशोधन द्वारा इसको जोड़ा गया था। ठीक है, चलिए कुछ जानकारी देख लीजिए इस प्रश्न के बारे में। तो राज्यपाल अपने सभी विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति भी होते हैं, ये भी याद रखिए कि सभी विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन होते हैं, तो राज्यपाल होते हैं जिस राज्य के होंगे। ठीक है, इनकी स्थिति में इनकी स्थिति राज्य में वही होती है जो केंद्र में राष्ट्रपति की होती है। केंद्र शासित प्रदेशों में उपराज्यपाल होते हैं, याद रखिएगा केंद्र शासित प्रदेश जो होते हैं उनमें उपराज्यपाल होते हैं, राज्यपाल नहीं होते हैं। ठीक है, साथ में संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के तहत राज्यपाल एक से अधिक राज्यों के लिए भी नियुक्त किया जा सकता है। कौन सा संविधान संशोधन है? सातवां। कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। साथ ही साथ में आपको एक बात और बता दें, कंप्यूटर के 15 मार्च से अब तक के जितने प्रश्न आए हैं उनकी एक अलग वीडियो हमने अपलोड कर दी है। जैसे ये वीडियो खत्म होगी इसी स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद इंग्लिश के जितने इडियम्स, फ्रेज, वोकैब जितने भी 15 मार्च से अब तक आए हैं उसकी एक अलग सी वीडियो 15 मिनट की अपलोड कर दी है। अगर आपको मिल जाए तो थोड़ा सा सर्च करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगी। कल ही हमने अपलोड की है, कल दो वीडियो अपलोड की है। ठीक है, इसके अलावा सामान्य प्रबंधन के ऐसे प्रश्न जो सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, केस स्टडी वाले प्रश्न, तो अगर आपके पंद्रह प्रश्न सामान्य प्रबंधन में आ रहे हैं तो लगभग सात से आठ प्रश्न केस स्टडी के आते हैं। तो केस स्टडी वाले जितने प्रश्न हैं, जितने अब तक आए हैं, उनको हमने एक अलग वीडियो में कंपाइल कर दिया है, आज सुबह ही उसको अपलोड कर दिया है। ये सारी वीडियो आपको देख लेनी है। ठीक है, चलिए बाकी कुछ वीडियो हम इस स्क्रीन पर भी आपको दिखा देंगे, तो यहाँ पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद में हम जीके जीएस के जितने प्रश्न मार्च में, पूरे मार्च में पंद्रह मार्च से अब तक जीके जीएस साइंस जितने प्रश्न पूछे गए हैं उनकी वीडियो लगभग तैयार हो चुकी है, कल आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसलिए वीडियो को लाइक कर लीजिए। घाटी गांव कहां पर स्थित है, यह प्रश्न आज बना था, ग्वालियर से दूसरा प्रश्न है। आइए देखते हैं, तो ग्वालियर में स्थित है घाटी गांव। कुछ जानकारी देखते हैं कि यह प्रश्न आपके एग्जाम में क्यों आया है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में ग्रेट बस्टर्ड इंडियन के लिए, इंडियन जो बर्ड होती हैं उनके आवास की रक्षा के लिए की गई थी। यह कई अन्य पक्षियों के साथ साथ ब्लैक बक, ब्लैक बक, चीतल, देखिए ब्लैक बक का नाम क्या है, एंटीलोप सर्विकापा, इसको याद रखिएगा क्योंकि ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है। चीतल का वैज्ञानिक नाम क्या है, जंगली सुअर और धारीदार लकड़बग्घे, ये हाइना हाइना जो है धारीदार लकड़बग्घों का नाम होता है। ये आपके प्रश्न आगे बनेंगे क्योंकि प्रश्न खत्म होने वाले हैं भाई, छब्बीस अप्रैल तक पेपर चल रहा है, प्रश्न खत्म हो जाएंगे तो यही प्रश्न आपको आगे देखने को मिलेंगे। तो जिनका भी पेपर अगले कुछ दिनों में है तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको जरूर देखिएगा। और जो कल हम वीडियो लेकर के आएंगे, अभी तक जितने जीके जीएस और साइंस के प्रश्न आए हैं उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी रचना हरिवंश राय बच्चन की रचना है? ठीक है, अब देखिए ये नहीं बताया गया था कि कौन सी रचना पूछी गई है, लेकिन हम आपको बता देते हैं सारी रचना हरिवंश राय बच्चन की। तो क्या भूलूं क्या याद करूं, ये सबसे महत्वपूर्ण रचना है हरिवंश राय बच्चन की। बाकी अन्य रचना है मधुबाला, मधुकलश, सतरंगिनी, मधुशाला, नीड का सहारा, ये सारी रचनाएं जो हैं वो आपके हरिवंश राय बच्चन की रचना है, जो कि अमिताभ बच्चन जी के पिताजी थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए उड़िया भाषा का वर्णन भारतीय संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? तो आठवीं अनुसूची में जो है उड़िया भाषा का जो है वर्णन किया गया है। इसको अभी हाल ही में कौन से संविधान संशोधन के द्वारा बदल दिया गया, इसका नाम चेंज किया है? तो देखिए 2011 के नब्बेवें संविधान संशोधन अधिनियम ने ओडिया के लिए ओडिया को मतलब उड़ी, जो उड़िया भाषा थी उसके लिए ओडिया को प्रतिस्थापित किया है। नतीजन आठवीं अनुसूची में उड़िया भाषा का उच्चारण ओडिया के रूप में किया जाएगा। आठवीं अनुसूची में इसका नाम बदल दिया गया है। आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं? तो कुल बाईस भाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में, आपको याद रखना है। इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? नहीं है पूछा गया था, अब ऑप्शन तो पता नहीं कि क्या दिया था, लेकिन तुलसीदास की कुल कितनी रचनाएं हैं वो हम आपको बता देते हैं। इनमें से जो अलग होगी वही उनकी रचना नहीं होगी। ठीक है, तो चलिए तुलसीदास के काल के अनुसार जो है रचनाएं देख लेते हैं। तो देखिए राम रामलाला नहछु, ठीक है, बैराग्य संदीपनी, राम और रामाज्ञा प्रश्न, जानकी मंगल, रामचरितमानस, सतसई, पार्वती मंगल, गीतावली, विनय पत्रिका, कृष्ण गीतावली, बरवे रामायण, दोहावली और कवितावली। ये जो है बारह रचनाएं हैं तुलसीदास जी की जो बार बार परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। इनसे अलग जो रचना दी गई होगी वही आपका उसमें आंसर होगा। ठीक है, सारी हमने आपको बता दी। गुप्त गुप्त काल में सबसे ज़्यादा शिलालेख किसके प्राप्त हुए हैं, यानी कि कौन सा ऐसा शासक है जिसके काल में सबसे ज़्यादा शिलालेख प्राप्त हुए हैं? तो सही आंसर है कुमारगुप्त। कुमारगुप्त के शासनकाल में अठारह शिलालेख प्राप्त हुए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि सर टोटल शिलालेख पूछे थे, तो टोटल शिलालेख अगर अड़तालीस ऑप्शन दिया है तो अड़तालीस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। कुमारगुप्त प्रथम के अब तक कुल अठारह अभिलेख प्राप्त हुए हैं। इतने अधिक अभिलेख किसी भी अन्य गुप्त शासक के काल में नहीं मिले हैं। तो कुमारगुप्त के सबसे ज़्यादा अठारह अभिलेख हैं, टोटल अड़तालीस अभिलेख हैं। ठीक है, चलिए इनमें से कौन सा रोग सफाई ना होने की वजह से फैलता है? कुछ साइंस के प्रश्न देख लेते हैं। तो देखिए नहीं वाले जो प्रश्न होते हैं उनका ऑप्शन होना जरूरी है, तो ऑप्शन नहीं पता है, लेकिन गंदगी से कौन कौन सा रोग फैलता है वो हम देख लेते हैं सारे रोग। तो देखिए बैक्टीरिया, वायरस और फफूंदी, डायरिया, वायरल बुखार, पेट का संक्रमण तथा पीलिया, ये सारे रोग जो हैं वो गंदगी की वजह से फैलते हैं। अब देख लीजिए ऑप्शन में क्या दिया हुआ था, वही आपका आंसर हो जाएगा, और ये सारे ऑप्शन आगे भी आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, चलिए एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? तो आयरन की कमी से एनीमिया रोग होता है। देख लीजिए कुछ जानकारी। तो आयरन किससे मिलता है? हीमोग्लोबिन से। ठीक है, देखिए हीमोग्लोबिन फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर रक्त में ऑक्सीजन पहुंचाता है, इसलिए आयरन की कमी से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है और हीमोग्लोबिन कम होने से शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। इसी वजह से कमजोरी और थकान महसूस होती है। ऐसी स्थिति को एनीमिया कहा जाता है। सारी डेफिनेशन भी बता दी, एनीमिया क्या होता है वो भी हमने आपको बता दिया, किस वजह से होता है वो बता दिया। ठीक है, विटामिन बी बारह से एनीमिया का उपचार किया जाता है। विटामिन बी बारह क्या है? साइनोकोबालामिन है। विटामिन बी बारह में आयरन पाया जाता है, कोबाल्ट नमक धातु पाई जाती है। ये सारी चीज़ें विटामिन बी बारह से संबंधित है, आगे आपसे पूछी जा सकती हैं, तो आपको याद करके जाना। ठीक है, जैविक खाद की परिभाषा आज पूछी गई थी, चलिए आपको बता देते हैं। परिभाषा में कैसा प्रश्न पूछा था, तो मतलब लाइन बना दी थी, ऑप्शन ए, ए और बी दोनों सही है, बी और सी दोनों सही है। तो जैविक खाद की परिभाषा देख लीजिए आप। ठीक है, जैव उर्वरक उन उर्वरकों को कहते हैं जो जंतुओं तथा वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं, जैसे खाद, कंपोस्ट आदि। ये जैविक खाद की परिभाषा होगी। पर्यावरण से प्रश्न ज़्यादा बन रहे हैं, ठीक है ना। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले जैविक उर्वरकों के कुछ उदाहरण हैं। कौन कौन से उदाहरण हैं देख लीजिए, खाद, गारा, वर्म, कॉस्टिंग, पीट, समुद्री शैवाल और गुआनो। ये सारे के सारे जो हैं वो जैविक खाद के अंतर्गत आते हैं। इनका नाम याद कर लीजिए क्योंकि आगे आपसे प्रश्न बन सकता है, ठीक है। और कुछ प्रश्न किंगडम से भी आज पूछे गए थे, ये प्रश्न हमको नहीं मिल पाए हैं किंगडम वाले, ठीक है। आपसे निवेदन है अगर आपको किंगडम वाले प्रश्न याद हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, क्योंकि हम जो है एक एक वीडियो बनाते रहते हैं, कुछ नए प्रश्न जैसे मिलते हैं साइंस की अलग वीडियो बनाते रहते हैं, ठीक है। तो देखिए, अपने देश की मुद्रा का मूल्य दूसरे देशों की मुद्रा में कम कर देना क्या कहलाता है? तो आपको पता है मुद्रा अवमूल्यन कहते हैं। अगर अपने देश की मुद्रा का मूल्य कम कर दे तो उसे मुद्रा अवमूल्यन कहा जाता है, ठीक है। कब कब हुआ भारत में मुद्रा अवमूल्यन, मुद्रा अवमूल्यन क्या होता है, आइए आपको सारी चीज़ें बता देते हैं। तो जब किसी देश द्वारा मुद्रा की विनिमय दर अन्य देशों की मुद्राओं से कम कर दी जाए ताकि निवेश को बढ़ावा मिल सके। अगर अपने मुद्रा की विनिमय दर कम कर देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आएगा, लोग बाहर से ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे अपने देश में, इसलिए कम किया जाता है, ठीक है। तो किया जाए तो निवेश को बढ़ावा मिल सके तो उसे अवमूल्यन कहते हैं, इसलिए मुद्रा को जो कम कर देते हैं तो उसे मुद्रा अवमूल्यन कहते हैं। कब कब हुआ है? तो भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय रुपए का अवमूल्यन किया गया है। अब कुछ लोग कहते हैं सर आपके यही दिखाया गया था कि इनमें से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में से नहीं बहती है। थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग प्रश्न था, ऑप्शन में आपका ताप्ती दिया हुआ था, नर्मदा दिया हुआ था, महानदी और दामोदर, ये दोनों दी हुई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ा सा दिक्कत हो गई है, लोगों को, लोगों को कंफ्यूजन हो गया कि कौन सा होगा। तो इसका महानदी भी हो सकता है, दामोदर भी हो सकता है, लेकिन अगर एग्जैक्ट आंसर की बात करें तो इसका आंसर दामोदर माना जाएगा, क्योंकि अगर आप गूगल पर भी सर्च करेंगे तो दामोदर एक ऐसी नदी है जो मध्य प्रदेश में बिल्कुल भी टच नहीं करती है, जबकि महानदी कहीं कहीं से मध्य प्रदेश को टच करती हुई निकलती है। तो व्यापम जो है वो जहां तक है दामोदर को ही इसका आंसर मानेगा। चलिए बाकी हम दामोदर और महानदी दोनों के बारे में आपको कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बता देते हैं, क्योंकि यहाँ से आगे प्रश्न बनने की संभावना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम महानदी की बात करते हैं। तो छत्तीसगढ़ तथा ओडिशा अंचल की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? वो आपकी महानदी है। प्राचीन काल में महानदी का नाम चित्रोपला हुआ करता था, नाम जरूर याद रखिएगा क्योंकि महानदी के और अन्य नदियों के पुराने नाम पूछे जा रहे हैं, ठीक है। महानंदा एवं नीलोत्पला भी महानदी के ही नाम है। महानदी का उद्गम स्थल की बात करते हैं तो रायपुर के समीप धमतरी जिले में स्थित सिहावा नामक पर्वत से ये जो है निकलती है। और रायपुर छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश पहले एक ही हुआ करता था, तो कुछ पार्ट से मध्य प्रदेश के कुछ पार्ट से टच होकर के निकलती है, इसलिए जो है इसको यहाँ पर माना जाता है कि थोड़ा सा ये मध्य प्रदेश में टच करती है, इसलिए दामोदर इसका आंसर माना जाएगा, ठीक है। चलिए दामोदर नदी के बारे में बता दें तो दामोदर नदी झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र से निकलकर पश्चिम बंगाल में पहुंचती है और कहीं से भी मध्य प्रदेश को टच नहीं करती, ठीक है। हुगली नदी के समुद्र में गिरने से पूर्व यह उससे मिलती है। इसकी कुल लंबाई आपकी पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। इस नदी के द्वारा पच्चीस सौ वर्ग मील का क्षेत्र जो है उसमें जल निकासी दी जाती है, तो याद रखिएगा। बाकी एक प्रश्न और बनता है कि बंगाल का शोक किसे कहते हैं, तो दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहते हैं, ठीक है। बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं, ये भी एक्स्ट्रा फैक्ट जान लीजिए, आगे प्रश्न बन सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर दामोदर नदी माना जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल क्रम में मध्य प्रदेश के कौन से राज्यपाल हैं? तो सही आंसर है 19वें नंबर की ये राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल, ठीक है। तो चलिए कुछ जानकारी देखते हैं। तो मंगू भाई छगन भाई पटेल भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो वर्तमान में मध्य प्रदेश के उन्नीसवें और वर्तमान राज्यपाल हैं। मध्य प्रदेश के उन्नीसवें क्रम के राज्यपाल हैं। वो गुजरात से भारतीय जनता पार्टी के नेता भी रहे हैं। वो वर्ष दो हज़ार चौदह में गुजरात विधानसभा के कार्यकारी उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। ये मंगू भाई छगन भाई पटेल के बारे में हमने आपको बता दिया। देखिए ये जो पहले हुए हैं कौन से क्रम के हैं, तो क्रम वगैरह पूछा जा रहा है तो उसको अच्छे से पढ़ करके आप जाइएगा। अभी कल ही आपसे महिला राज्यपाल पूछ लिया गया था, ठीक है। उससे पहले जो आपकी मध्य प्रदेश की जो महिला वो राज्यपाल थी कौन थी, कहाँ की थी, अब कहाँ गई हैं, ये सब प्रश्न बन रहे हैं, तो इनको आप पढ़ करके चलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 कहाँ पर हुआ है? सही एग्जैक्ट प्रश्न नहीं मिल पाया, ये जरूर बताया था कि खेलो इंडिया यूथ गेम से एक प्रश्न आया हुआ था। तो चलिए खेलो इंडिया यूथ गेम के बारे में सब जानकारी आपको देते हैं 2022 के बारे में। तो ये मध्य प्रदेश में हुआ है, हो सकता है यही प्रश्न बना हो कि मध्य प्रदेश में हुआ या कहाँ पर हुआ है। मध्य प्रदेश में हुआ है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए तो नए साल में तीस जनवरी से ग्यारह फरवरी, ये डेट जरूर याद रखिएगा, तक खेलो इंडिया यूथ यूथ गेम दो हज़ार बाईस का ये पांचवा संस्करण था। संस्करण का नाम जरूर याद रखना, ठीक है, क्रम कौन सा है। तो पांचवें क्रम का सीजन जो है वो मध्य प्रदेश में हो रहा है। इसके लिए प्रदेश के आठ शहर, इन शहरों के नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि चार ऑप्शन में से एक कोई दूसरा ऑप्शन डाल देंगे, पूछेंगे इनमें से किस शहर में आपका जो है ये आपका खेलो इंडिया यूथ गेम नहीं हुआ है। तो मध्य मध्य प्रदेश में आठ शहर हैं, कौन कौन से? भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, मंडला, बालाघाट और खरगोन, जिसे महेश्वर भी कहते हैं, इनको चुना गया है, ठीक है। ये सारे आप जो है याद कर लीजिएगा, इनमें से एक प्रश्न बन सकता है आगे आपके खेलो इंडिया यूथ गेम आ गया है तो आगे इनमें से एक प्रश्न बनेगा कि कौन से शहर में नहीं हुआ है, ठीक है। और इसका जो है एक साइकिलिंग गेम जो होता है, वो साइकिलिंग गेम जो है उसका कहीं पर जो है स्टेडियम है वो नहीं है मध्य प्रदेश में, तो वो साइकिलिंग वाला गेम जो है वो दिल्ली में हुआ था। ये प्रश्न भी बन सकता है कि इनमें से कौन सा गेम दिल्ली में हुआ था खेलो इंडिया यूथ गेम का, ठीक है, दो हज़ार बाईस का। आगे बढ़ते हैं, काजीरंगा अभ्यारण्य पूछा गया है, तो काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो असम में स्थित है काजीरंगा अभ्यारण्य। किस लिए फेमस है आइए देख लेते हैं। तो एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है काजीरंगा अभ्यारण्य, ठीक है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। काजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान है वो असम में स्थित है। बाकी आपको बता दें कि कंप्यूटर की बात करते हैं तो कंप्यूटर की हम एक ऑलरेडी पीडीएफ बना चुके हैं, आज शाम तक जो है वो पीडीएफ अपलोड हो जाएगी, वीडियो बना करके हम अपलोड कर देंगे। लगभग 15 मार्च से लेकर के आज तक के जितने प्रश्न कंप्यूटर में आए हैं उनको एक साथ कंपाइल करके हम वो 15 मिनट की वीडियो लेकर के आ रहे हैं, उसको आप देख लेंगे तो आराम से आपके आगे 20 से 22 प्रश्न आराम से कंप्यूटर में बन जाएंगे। इतने प्रश्न ही पूछे जा रहे हैं, बाईस तीस प्रश्न ही कंप्यूटर के पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, असम में ये स्थित है। काजीरंगा उद्यान न केवल भारतवर्ष में परंतु पूरे विश्व में एक सींग वाले गेंडे के लिए लोकप्रिय है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की बात करें तो 1908 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भीमबेटका में कितनी गुफाएं हैं? तो 243 ज्ञात गुफाएं हैं। हालांकि अन्य गुफाओं की बात करें तो अगर ऑप्शन में 243 है तो 243 सही आंसर होगा, अगर 500 दिया हुआ है तो 500 भी आपका सही आंसर होगा। छोटी मोटी गुफाओं को मिलाकर के कुल 500 होती हैं। अब वो ऑप्शन देखना था कि ऑप्शन में क्या दिया, दिया होता, ठीक है। चलिए बात करें भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है, एक सुप्रसिद्ध स्थान है, ठीक है। यहाँ पर कुल 243 गुफाएं हैं। रायसेन वाला याद रखिएगा, भोपाल में नहीं माना जाता, रायसेन में ही माना जाता है। एक बार एमपीपीएससी में प्रश्न आया था तो रायसेन को माना गया था, भीमबेटका रायसेन जिले में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
अमेरिका ने अभी हाल ही में शनि उपग्रह के लिए मिशन की डेडलाइन क्या रखी है? तो शनि उपग्रह से संबंधित एक प्रश्न आया था जो कि अमेरिका ने लॉन्च किया था, करंट अफेयर का प्रश्न था। तो सैटर्न मून नाम से जो है एक जो है आपका अमेरिका ने सैटर्न मून नाम से एक शनि उपग्रह के लिए अपना जो मिशन बनाया है जो 2027 में लॉन्च होगा और 2030 तक इसकी डेडलाइन रखी गई है। अब क्या यही प्रश्न था या नहीं था वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। बाकी जो कुछ अन्य प्रश्न बन सकते हैं आपके शनि उपग्रह से वो देख लेते हैं करंट अफेयर के। तो टाइटन पर जाने वाला नासा का हेलीकॉप्टर है ड्रैगन फ्लाई, याद रखिएगा हेलीकॉप्टर का नाम पूछा जा सकता है क्योंकि ये शनि पर गया हुआ है, ड्रैगन फ्लाई नाम का हेलीकॉप्टर है, ठीक है। बर्फीले रेत पर यह उतरेगा। बाकी नासा का एक और मिशन है जो शनि पर गया था, उसका नाम था मिशन कैसिनी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैहर शारदा देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो सतना में स्थित है मैहर शारदा देवी मंदिर। इसके बारे में पहले भी हम आपको प्रश्न बता चुके हैं, सेम टू सेम प्रश्न यहाँ पर रिपीट हुआ है। कुछ जानकारी देते हैं तो देखिए, पवित्र माँ शारदा मंदिर मध्य प्रदेश के सतना जिले के ग्राम मैहर में स्थित है। सतना जिला मुख्यालय से अनुमानित दूरी चालीस किलोमीटर है इसकी, ठीक है। और पर्वत पूछा जा सकता है तो याद रखिएगा ये मंदिर जो है वो त्रिचूट पर्वत पर स्थित है, 600 फीट की ऊंचाई पर ये जो है मंदिर स्थित है, ठीक है। और इसको चढ़ने के लिए एक हज़ार एक सीढ़ियाँ पूछा जा सकता है, प्रश्न बन सकते हैं भैया कितनी सीढ़ियाँ हैं सैयर वो मैहर शारदा देवी मंदिर में, तो एक हज़ार एक सीढ़ियाँ याद रखिएगा बन सकता है प्रश्न, ठीक है, क्योंकि व्यापम है कुछ भी पूछ सकता है। भोपाल में स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? सेम टू सेम जामा मस्जिद का प्रश्न बन रहा है, पहले भी बना था फिर बना है, उसके बाद अभी चंदेरी वाली मस्जिद का प्रश्न बना है, तो मस्जिद, महर, मग, महल, मकबरे, किले, ये सब प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है। तो कुदासिया बेगम ने इसको बनाया था। कुछ जानकारी देखते हैं इस इसके बारे में। तो इसका निर्माण भोपाल राज्य की आठवीं शासिका नवाब कुदासिया बेगम ने 1832 ईस्वी में शुरू करवाया था, ठीक है। कब बनाया था? 1832 में, ठीक है। बाकी भाई सीढ़ी नहीं, यहाँ पर ढाई सीढ़ी है, ठीक है। तो ढाई सीढ़ी की जो मस्जिद है, आगे प्रश्न बनेगा पक्का, ढाई सीढ़ी की मस्जिद कहाँ पर है? तो ये भी आपकी भोपाल में स्थित है, ढाई सीढ़ी की मस्जिद। अब बाकी मस्जिद जैसे कि बुरहानपुर वाली मस्जिद है या अन्य जो भी मतलब आसपास की मस्जिदें हैं उनको आपको याद रखना है, जो थोड़ी सी पुरानी या फिर थोड़ा सा चर्चा में रही है, जैसे बिना मीनार वाली मस्जिद कौन सी है, ये प्रश्न लगातार बन रहा है, ठीक है। तो आप लगातार एनालिसिस देखते रहिए, उससे आपको थोड़ा अंदाजा पड़ता रहेगा। और बहुत सारे प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। पंद्रह मार्च से हमने वीडियो बनाना शुरू किया था, लगभग पचास साठ प्रश्न ऐसे हैं जो लगातार रिपीट हो रहे हैं। तो पंद्रह मार्च से अब तक के सारे वीडियो आपको देख करके जाना अगर आपका कल या आज में पेपर है, ठीक है। चलिए, अलाउद्दीन खान का संबंध किस जिले से है? या तो ये प्रश्न बना था या फिर ये प्रश्न बना था कि इनमें से कौन से संगीतकार का जन्म या फिर कौन से वादक का जन्म जो है वो मैहर में हुआ था, ऐसा प्रश्न था कुछ। तो अलाउद्दीन खान का जन्म जो है मैहर में हुआ था, मैहर इसका आंसर हो जाएगा। कुछ देख लेते हैं अलाउद्दीन खान के बारे में। तो अलाउद्दीन खान एक बहुप्रसिद्ध सरोद वादक थे, साथ ही अन्य वाद्य यंत्रों को बजाने में भी पारंगत थे, ठीक है। वह एक अतुलनीय संगीतकार और बीसवीं सदी के सबसे महान संगीत शिक्षकों में से एक थे, ठीक है। सरोद वादक थे जो अलाउद्दीन खान थे, ये आपको याद रखना। मैहर में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? नदियों से दो प्रश्न आए थे, तो सबसे बड़ी नदी आपकी नर्मदा है, ठीक है। दूसरे क्रम पर ताप्ती नदी आती है। अब इन दोनों से कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं वो आइए देख लेते हैं। तो नर्मदा और ताप्ती जो दोनों नदियां हैं, ये दोनों नदियां एस्चुरी बनाती हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और दोनों नदियां जो हैं वो अरब सागर या फिर आपकी मतलब अरब सागर में ये दोनों की दोनों नदियाँ गिरती हैं और एक दूसरे के समांतर ये दोनों नदियाँ बहती हैं, ठीक है। पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली ये दोनों नदियाँ हैं, ये आपको याद रखना है। ये सारे प्रश्न नर्मदा और ताप्ती से बन सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ताप्ती कहाँ से? मुल्ताई से निकलती है। नर्मदा कहाँ से निकलती है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ पर होता है, ठीक है। अब इतना तो आप जानते होंगे, ये तो कमेंट कर ही सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। पत्थरों को जोड़ जोड़कर बनाया गया मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? ये कुछ ऐसा प्रश्न बना हुआ था पत्थरों से बने हुए मंदिर से, ऑप्शन का पता नहीं चल पाया, लेकिन जहां तक मेरा अंदाजा है तो ये आपका मुरैना वाला ककनमठ मंदिर पूछा गया होगा, ठीक है। तो मुरैना में स्थित है पत्थरों को जोड़ करके बनाया गया मंदिर। आइए देखते हैं कौन सा मंदिर है। इसका नाम है सिंघोनिया का ककनमठ मंदिर। कई बार कहा गया कि इस मंदिर को जो है भूतों ने बनाया था, लेकिन भूत वाला ऑप्शन में नहीं आएगा। ऑप्शन में आएगा कच्छप घात के राजा कीर्तिराज ने जो है इसका निर्माण करवाया था। शंकर जी का यह मंदिर है, ये आपको याद रखना है, सिहोनिया का ककनमठ मंदिर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बिना किसी जोड़ का ये मंदिर बनाया गया, बिना किसी सीमेंट के जोड़ का और पत्थरों से मिलकर के बनाया गया है। पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 40 में पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया है। आइए देखते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायतों का गठन करने का निर्देश दिया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान संशोधन हुआ था, तिहत्तरवां तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत उन्नीस सौ बानवे करके पंचायत राज संस्था को संवैधानिक मान्यता दे दी गई। उन्नीस सौ तिरानवे बानवे तिरानवे जो है इसको जो है आपकी संवैधानिक मान्यता दे दी गई। राजस्थान के नागौर में ये जो है पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले शुरू की गई थी और पूर्ण रूप से पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो वो आपका मध्य प्रदेश है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी दो समितियां पूछी जाती हैं किससे संबंधित हैं, तो बलवंत राय मेहता समिति और अशोक मेहता समिति, ये दोनों जो है पंचायती राज से संबंधित है, ये प्रश्न बन सकता है। आगे बढ़ते हैं। लोहे की खोज किस समय हुई थी? तो वैदिक काल में हुई थी, लेकिन ऑप्शन में 1300, 1400, 1500 ऐसे कुछ करके दिया हुआ था, तो 1300 ईसा पूर्व में जो है लोहे की खोज हुई थी। चलिए कुछ जानकारी देख लेते हैं। लौह युग की बात करें, देखिए मानव इतिहास में एक अवधि थी जो क्षेत्र के आधार पर 1200 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक में जो है लोहे की खोज की गई थी, ये इसमें आपको याद रखना है। तो 1300 इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए कुछ अन्य जो है स्थान पूछे जाते हैं लोहे से संबंधित, तो वो है अहिछत्र और अतरंजी खेड़ा, आलमगीरपुर, यहाँ पर लोहे के साक्ष्य देखने को मिले हैं। सबसे पहले इन तीनों का नाम जरूर याद रखिएगा, प्रश्न बनेगा कि अतरंजी खेड़ा में किसकी खोज हुई थी, तो, तो लोहे की खोज यहाँ पर हुई थी, ठीक है। चलिए हड़प्पा की खोज किसने की थी, यह प्रश्न आज बना था, तो दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की थी। कब की थी देख लीजिए, दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा की खोज की थी। सपा की खोज नहीं, टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, ठीक है ना। मोबाइल पर सारा काम करते हैं, अभी आपका सपोर्ट रहेगा तो आगे कुछ करेंगे, बाकी आप सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों तक शेयर कीजिए, क्या कर सकते हैं ना।
हम तो अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं, बस आपको एक लाइक का बटन दबाना है, उसमें आपका क्या चला जाएगा। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो मोहनजोदड़ो की खोज याद रखिएगा राखल दास बनर्जी ने की थी। ये प्रश्न भी आगे बन सकता है, अगर हड़प्पा पूछ लिया है आगे मोहनजोदड़ो पूछेंगे। हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था? ये अभी क्या है न्यूज़ में बना हुआ है ये बंदरगाह, ठीक है। तो ये प्रश्न आपका आगे बन सकता है और अभी शायद आज पूछा गया नहीं पूछा गया इसका कन्फर्म नहीं है, लेकिन ये आगे जरूर बनेगा इसलिए कन्फर्म है, ठीक है। तो लोथल जो है वो हड़प्पा का बंदरगाह है, देख लीजिए। लोथल का उत्खनन स्थल सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र बंदरगाह शहर है, कौन सा? लोथल, ठीक है। लोथल सिंधु घाटी सभ्यता के कई खंडहरों की खोज के लिए प्रसिद्ध है। लोथल जो है वो साबरमती और उसकी सहायक नदी भोगवा नदी के बीच में स्थित है। लेकिन प्रश्न बनता है कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है, तो आप भोगवा को आंसर लगाएंगे, क्योंकि कई प्रश्नों में एमपीपीएससी में भी भोगवा नदी को माना गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नागपुर का अधिग्रहण कब किया गया था, यह प्रश्न बना है। तो अठारह सौ तिरपन में नागपुर का अधिग्रहण किया गया था। कुछ जानकारी देखते हैं, देखिए तो तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध के बाद अठारह सौ अठारह में जो है ब्रिटिश साम्राज्य का एक रियासत बना और अठारह सौ तिरपन में ब्रिटिश भारत में विलय करके नागपुर को एक प्रांत बना दिया गया। ये जो है आपकी जानकारी होगी नागपुर के बारे में। कुछ फैक्ट देख लें तो संतरों के लिए नागपुर प्रसिद्ध है। नागपुर का कांग्रेस अधिवेशन बहुत फेमस है, देख लीजिए। तो उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में महात्मा गांधी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन के लिए प्रस्ताव पारित किया गया था, इसलिए ये नागपुर ज़्यादा फेमस है उन्नीस सौ बीस के अधिवेशन की वजह से, ठीक है। यहाँ पर जो है आपका असहयोग आंदोलन जो है प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है, याद रखिए, प्रश्न बन सकता है। अब यहाँ पर साइंस की बात करें तो सिरका का रासायनिक नाम पूछा गया था, तो सिरका का रासायनिक नाम है एसिटिक अम्ल, ठीक है। एथेनॉइक अम्ल भी इसी को कहा जाता है, ठीक है। और इसका सूत्र होता है C H three C double O H, alkyne श्रेणी का ये अम्ल है जिसको हम जो है सिरका या फिर एसिटिक एसिड कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रतिकाई क्षेत्रफल पर लगाए गए जो बल होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो प्रतिकाई क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को जो है दाब या फिर प्रणोद भी कहते हैं, ठीक है। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है ये आपको बता देते हैं। देखिए तो दाब का एसआई मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, इसे पास्कल कहते हैं, ठीक है ना। ये प्रश्न अभी पूछा गया है कि दाब का एसआई मात्रक कौन है, तो पास्कल जो है वो दाब का एसआई मात्रक होता है, ठीक है। तो रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस का विजेता कौन रहा है? तो मध्य प्रदेश पहली बार जीता है रणजी ट्रॉफी, इसलिए ये प्रश्न बना है। तो मध्य प्रदेश रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस का विजेता रहा है, ठीक है। चलिए कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं, कुछ अतिरिक्त जानकारी जो आपके आगे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। तो मध्य प्रदेश ने मुंबई को हराकर, याद रखिएगा उप विजेता कौन है, तो मध्य प्रदेश ने मुंबई को हराया है और रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस जीता है, ठीक है। इतिहास रच दिया, पहली बार बने रणजी ट्रॉफी के चैंपियन कौन? मध्य प्रदेश वाले, ठीक है। चलिए दो हज़ार तेईस की अगर पूछें तो दो हज़ार तेईस का रणजी ट्रॉफी को किसने जीता है? तो सौराष्ट्र ने दो हज़ार तेईस का रणजी ट्रॉफी जीता है, ठीक है। रणजी ट्रॉफी का संबंध किससे कई बार पूछा गया है, तो रणजी ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है। कुछ अन्य महत्वपूर्ण जो टूर्नामेंट हुए हैं जो पूछे जा सकते हैं, आइए देख लेते हैं, आगे आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। घरेलू टूर्नामेंट विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार बाईस सीजन में सौराष्ट्र की टीम जीती है, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीता है? सौराष्ट्र ने, याद रखिएगा, ठीक है।
शेष भारत की टीम 25वीं बार ईरानी कप पर कब्जा किया है। तो विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती है? तो विजय हजारे ट्रॉफी सौराष्ट्र ने जीती है। पूछा जाएगा ईरानी कप किसने जीता है, तो ईरानी कप शेष भारत ने जीता है, ठीक है। और 25वीं बार जो है शेष भारत ने ये ईरानी कप जीता है, उसने फाइनल में मध्य प्रदेश को 238 रनों से हरा दिया। तो ये प्रश्न बन सकता है कि अभी हाल ही में कौन से टूर्नामेंट का उप विजेता जो है मध्य प्रदेश रहा है, तो ईरानी कप जो है उसका उप विजेता मध्य प्रदेश रहा है और विजेता कौन रहा है, तो शेष भारत की टीम ने हराया था मध्य प्रदेश को, ठीक है। तो एक एक प्रश्न के बारे में डीपली आपको जानकारी दे रहे हैं जिससे कि ये आप, आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सके। चलिए आज प्रश्न पूछा था आदित्य जोशी का जन्म कहाँ पर हुआ था। ये एक मतलब खिलाड़ी हैं, खिलाड़ी से भी संबंधित प्रश्न आपको पता है, स्पोर्ट के प्रश्न बहुत सारे बन रहे हैं। देखिए धार के रहने वाले हैं आदित्य जोशी, इनके बारे में चलिए कुछ डिटेल में आपको जानकारी देते हैं। तो आदित्य जोशी जन्म इनका 7 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को हुआ है। एक भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, वो पहले पुरुष भारतीय जूनियर बैडमिंटन खिलाड़ी हैं जिन्होंने विश्व जूनियर रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है। इसलिए यह प्रश्न आपके एग्जाम में बना है। क्यों? इनने अभी हाल ही में पहला स्थान हासिल किया है रैंकिंग में, इसलिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में बना है, क्योंकि ये मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो ऐसे सभी खिलाड़ी जिन्होंने कुछ ना कुछ नया कारनामा किया है, पहली रैंक पर आए हैं। अब देखिए पुराने वाले खिलाड़ी नहीं पूछे जा रहे हैं कि बताइए अब जो बुंदेला है वो किस उससे संबंधित है, पहले इससे प्रश्न पूछे जाते थे देवेंद्र बुंदेला वाले क्रिकेट वगैरह के, ठीक है। अब ये अलग टाइप के प्रश्न आ रहे हैं, जरा सा भी कुछ नया भी चीज़ उन्होंने किया है तो आपके एग्जाम में पूछ लिया जा रहा है, ठीक है। जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के धार जिले में हुआ है, इसलिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ गया। चलिए ये प्रश्न आगे भी आ सकता है, इसलिए इस प्रश्न को नोट डाउन कर लीजिए। खेल खिलाड़ी वाले प्रश्न जरूर नोट डाउन करना, क्योंकि यही प्रश्न पूछे जा रहे हैं। देखिए कुछ मिनिमम है उन्हीं में से पूछा जा रहा है, ठीक है ना, ज़्यादा उनके पास टॉपिक ही नहीं। जैसे आज आपके प्रबंधन में 15 से 16 क्वेश्चन ही पूछे हैं, ठीक है। चलिए आगे बताएंगे आपको। 1700 से लेकर के 1707 तक किस मुगल शासक का शासनकाल था। अब ये प्रश्न मैंने कल भी कराया था शाम वाली वीडियो में, पूरा हमने शासनकाल बता दिया था मुगल का। आज देखिए उनको फायदा हो गया है जिनने कल देखा होगा, ठीक है। तो सारी वीडियो 15 से लेकर के जब तक आपका एग्जाम है वो सारी वीडियो धीरे धीरे करके टू एक्स स्पीड पर देख लीजिए, मगर देख लीजिए आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो औरंगजेब ने सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक शासन किया था। चलिए आप पूरा देख लेते हैं एक बार फिर से, क्योंकि मुगल से प्रश्न बन रहे हैं और शासनकाल के बारे में ही बन रहे हैं। तो बाबर 1526 से 1530, हुमायूं 1530 से 1540, 1555 से 1556, दो बार शासन किसने किया है? हुमायूं ने किया। यह प्रश्न बन सकता है, ठीक है। अकबर 1556 से 1605, जहांगीर 1605 से 1627, शाहजहां 1627 से 1658। बस इन्हीं लोगों के बारे में प्रश्न बार बार बन रहे हैं मुगल काल से। चलिए आगे बढ़े। औरंगजेब का हमने बताया दिया सोलह सौ अट्ठावन से 1707। सेबी की स्थापना कब हुई थी? ये प्रश्न भी रिपीट हुआ है, ये भी अभी पटवारी के एग्जाम में आया था, सेबी वाला सेम टू सेम रिपीट हो गया है, ठीक है। तो 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को सेबी की स्थापना हुई थी। सेबी का मुख्यालय पूछा गया था पिछले वाले में, इसमें स्थापना पूछ ली गई है। चलिए सेबी के बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं, जिससे अगर आगे ये प्रश्न आए तो आप आसानी से सॉल्व कर सकें। देखिए बहुत कम समय हम आपका लेंगे, 10 से 12 मिनट में पूरे एग्जाम का रिव्यू करा देंगे, ठीक है। और जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा और आपका समय भी बच जाएगा। चार चार पाँच पाँच घंटे एनालिसिस देखने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हम सुबह का भी एनालिसिस करा चुके हैं, शाम का भी एनालिसिस करा रहे हैं। पंद्रह मिनट में सुबह का कराया था और दस से बारह मिनट में शाम वाला भी करा देंगे, ठीक है। तो समय महत्वपूर्ण है, उस समय का जो आप यूज कीजिए अपने प्रिपरेशन में, ठीक है। फालतू के इधर उधर जाकर के एनालिसिस देखने का कोई मतलब नहीं है, वो काम हम आपके लिए कर तो रहे हैं ना। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी बात पर, ठीक है। तो देखिए सेबी के बारे में बता दें तो भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, जिसका नाम सेबी है, की स्थापना भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधानों के अनुसार 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई थी, ठीक है। तो पूछा जाएगा सेबी एक्ट कौन सा है, तो सेबी एक्ट भी उन्नीस सौ बानवे है। उन्नीस सौ बानवे में बारह अप्रैल को इसकी स्थापना की गई थी। सेबी की पहली महिला अध्यक्ष अब आपसे पक्का पूछी जाएंगी, नोट डाउन कर लीजिए, किसी न किसी शिफ्ट में ये प्रश्न पूछे जाने वाला है। तो सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन है, तो माधवी पुरी बुच अभी हाल ही में बनी है, ये प्रश्न बिल्कुल बनेगा। मुख्यालय कहाँ पर है सेबी का, तो सेबी का मुख्यालय मुंबई में स्थित है, ठीक है। चलिए, security and exchange board of India, ये इसका फुल फॉर्म होता है इंग्लिश में। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न, चंदेरी महल। चंदेरी महल तो एक तरह से हॉट टॉपिक बन गया, चंदेरी महल पूरा पढ़ के जाना कहीं ना कहीं से बनेगा। तो चंदेरी महल के प्रवेश दरवाजे को क्या कहते हैं, तो चंदेरी महल के प्रवेश दरवाजे को खूनी दरवाजा कहा जाता है, ठीक है। चलिए कुछ अन्य जानकारी आपको देते हैं चंदेरी के बारे में। तो किले के मुख्य द्वार को खूनी दरवाजा कहा जाता है। यह किला पहाड़ी की एक चोटी पर बना हुआ है। यह पहाड़ी की चोटी नगर से इकहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है। और बादल महल कहाँ पर है, तो बादल महल भी चंदेरी में है, याद रखिएगा। पंद्रह सौ अट्ठाईस का युद्ध हुआ था चंदेरी में, जिसमें कि बाबर ने मुगलों वो राजपूतों को हरा करके एंट्री की थी, ठीक है। तो चंदेरी का युद्ध किसमें हुआ था, किस किस के बीच, तो बाबर और राजपूत के मध्य में हुआ था, ठीक है। बिना मीनार की मस्जिद, ये तो दो तीन बार पूछा जा चुका है, तो बिना मीनार की मस्जिद चंदेरी में है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। केवटी जलप्रपात कहाँ स्थित है, तो रीवा में स्थित है केवटी जलप्रपात। चलिए इसके बारे में कुछ अतिरिक्त जानकारी आपको देते हैं। तो केवटी जलप्रपात या इसे क्योटी जलप्रपात भी कहते हैं, भारत के मध्य प्रदेश के रीवा जिले में स्थित एक जलप्रपात है। यह भारत का चौबीसवां सबसे ऊंचा जलप्रपात है। आपको ये सब याद रखना है क्योंकि बहुत डीप प्रश्न पूछ रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर थोड़ा सा भी आपको नंबर अप लाना है तो ये डीप डीप प्रश्न आपको याद रखने होंगे। इसके लिए जरूरी है कि आप Success junction को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार हम अच्छे फैक्ट के साथ में और डीपली जानकारी आपके लिए लेकर के आते रहेंगे, ठीक है। चाहे वो आपका पटवारी हो, इसके बाद आपका वन रक्षक वाला एग्जाम चालू हो जाएगा, उसका भी हम एनालिसिस लाएंगे, mpsi police, सबका एनालिसिस आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। चलिए ठीक है। और ये नदी की बात करते हैं तो ये आपका महाना नदी पर स्थित है, जो तमसा नदी की एक उपनदी है महाना नदी, उस पर यह जो है क्योटी जलप्रपात स्थित है रीवा में। आगे बढ़ें, कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी, तो 2 जुलाई अठारह सौ बासठ को कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। चलिए कलकत्ता उच्च न्यायालय के बारे में कुछ जानकारी देखते हैं। तो कलकत्ता उच्च न्यायालय भारत का सबसे प्राचीनतम न्यायालय है। इसकी स्थापना 2 जुलाई अठारह सौ बासठ को उच्च न्यायालय के अधिनियम अठारह सौ इकसठ के अंतर्गत की गई थी। पश्चिम बंगाल एवं अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो भी इसके अंतर्गत ही आते हैं, कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत। अब कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना पूछी है तो आगे इसका जो है विस्तार क्षेत्र भी पूछा जा सकता है। पन्ना अभ्यारण्य कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ इक्यासी में पन्ना अभ्यारण्य की स्थापना की गई थी। चलिए कुछ जानकारी देखते हैं पन्ना के बारे में। तो उद्यान का क्षेत्रफल है पाँच सौ बयालीस दशमलव छः सात वर्ग किलोमीटर। इसे 25 अगस्त 2011 को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया है। पन्ना के बारे में ध्यान रखिएगा, 2011 में इसे बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। इसकी स्थाप-, स्थापना कब हुई थी? तो 1981 में इसकी स्थापना हुई थी। क्षेत्रफल हमने आपको बता दिया, ठीक है। मील में पूछे तो 209.53 वर्ग मील। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। इतनी मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं, आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, अपनी उंगली उठा करके लाइक वाले बटन पर प्रेस कर देना है। सामने सब्सक्राइब वाला बटन अगर लाल दिखाई दे रहा हो तो उसको दबा करके ब्लैक कर देना है, ठीक है। इतना सा काम आपको करना है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना? देखिए क्षेत्रफल के बारे में पिछले दो वीडियो में भी हमने बताया था और फिर से पूछ लिया गया मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल। आज सुबह भी आया था, राजस्थान के बाद में कौन सा ऐसा राज्य है जो दूसरे नंबर पे आता है, तो आपका मध्य प्रदेश है। जिसने सुबह वाली देखी होगी उसे शाम वाले में फायदा मिल गया। देखिए तो तीस बयासी बावन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। राज्य का कुल क्षेत्रफल तीस बयासी बावन वर्ग किलोमीटर है। अन्य स्रोतों में तीस बयासी दो तीस बयासी पैंतालीस भी देखने को मिलता है, ठीक है। देश के कुल क्षेत्रफल का 9.38% है। मध्य प्रदेश पूर्व से पश्चिम तक 870 किलोमीटर क्षेत्र में फैला है और अगर उत्तर से दक्षिण की बात करते हैं तो 605 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का राजस्थान के बाद में मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है, ये आपको याद रखना है। सारी चीजें आपको मध्य प्रदेश ज्योग्राफी के बारे में पता चल गई, ठीक है। चलिए, दक्षिण का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो बुरहानपुर को दक्षिण का प्रवेश द्वार कहा जाता है, सबको पता है। चलिए बुरहानपुर के बारे में कुछ चीजें बता दें जो लगातार पूछी जा रही हैं। तो बुरहानपुर को दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार या फिर दक्षिण का द्वार कहा जाता है, ठीक है। सूफी संत बुरहानुद्दीन के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ये प्रश्न दो बार पूछा जा चुका है अभी पटवारी के एग्जाम में, ठीक है। तो सूफी संत कौन से हैं? बुरहानुद्दीन है, जिनके नाम पर इसका नाम रखा गया है, ठीक है। चलिए साइंस देखते हैं। तो त्वचा के रोग के उपचार में किस रेडियोधर्मी का प्रयोग किया जाता है? तो आर्सेनिक 76 जो होता है वो आपके त्वचा के रोग के उपचार में किया जाता है। अब बाकी कुछ और रेडियोधर्मी देख लेते हैं जो अन्य रोगों के उपचार में आते हैं। चलिए देख रहे हैं। पी थर्टी टू कैंसर का पता लगाने के लिए और उसके उपचार के लिए किया जाता है पी थर्टी टू का, ठीक है। विशेषकर आंखों, त्वचा में रक्त बीमारियों में तथा ल्यूकोरिया आदि बीमारी के उपचार में एफ फिफ्टी नाइन रक्त क्षीणता एनीमिया का पता लगाने के लिए ferrous fifty nine F E fifty nine का यूज किया जाता है। याद रखिएगा ये प्रश्न बन सकता है, ठीक है। ये ऐसे प्रश्न हैं जो लोग छोड़ करके आते हैं, लेकिन हम इसको कवर कर लेते हैं अपने एग्जाम एनालिसिस में। एक प्रश्न आया उससे संबंधित किसने कितने अन्य प्रश्न बन सकते हैं उन सबको हम कवर करते हैं। सी ओ सिक्सटी कोबाल्ट जो सिक्सटी होता है ट्यूमर का और गामा किरण से विकिरण का पता लगाने के लिए कोबाल्ट सिक्सटी का यूज होता है। कार्बन डेटिंग का यूज किस लिए किया जाता है? तो जो आपके ये पुरानी पुरानी चीज़ें होती है ना, इनका पता लगाने की इनकी एज कितनी है, कार्बन डेटिंग का यूज होता है, ठीक है। पूछा जा सकता है कि पेड़ों की आयु कैसे पता लगाते हैं, तो उसके अंदर जो वलय होते हैं उन वलय को काउंट करके पेड़ पेड़ों की आयु का पता लगाते हैं। तो ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। शरीर में पीलापन पीलापन होना किस रोग का लक्षण हो सकता है? तो ये आपका पीलिया या फिर इंग्लिश में अगर दिया होगा तो जॉन्डिस का ये लक्षण होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ जानकारी आपको पीलिया के बारे में। तो वायरस हेपेटाइटिस या फिर जॉन्डिस को साधारण लोग पीलिया के नाम से जानते हैं। यह रोग बहुत ही सूक्ष्म विषाणु यानी वायरस से होता है। तो याद रखिएगा जॉन्डिस रोग वायरस की वजह से होता है, पूछा जा सकता है जॉन्डिस रोग क्यों होता है, तो वायरस की वजह से होता है। चलिए, सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी प्राप्त होता है सूर्य के प्रकाश से, ठीक है। तो विटामिन डी की कमी की वजह से कौन सा रोग होता है? तो हड्डियों से संबंधित रोग जो है वो विटामिन डी की कमी की वजह से होता है, जैसे आपका क्वाशियोकर हो गया, ठीक है ना। और जो कुबड़ <coughs> माफ कीजिएगा, जो कुबड़ निकल आता है वो भी आपका विटामिन डी की वजह से होता है, ठीक है।
एकमात्र ऐसा विटामिन है जो प्रकृति के द्वारा हमको दिया जाता है, प्रकृति के द्वारा डायरेक्ट हमको मिलता है, सूर्य के प्रकाश की रोशनी से मिलता है, हमारे शरीर से क्रिया होती है और आपका ये बन जाता है विटामिन डी। आगे बढ़ते हैं, कॉपर सल्फेट पर जिंक की अपक्रिया कराने से क्या मुक्त होता है? तो कॉपर सल्फेट पर जिंक की अपक्रिया कराएंगे तो जिंक सल्फेट मिलेगा। कैसे मिलेगा? चलिए हमने अपक्रिया भी करा दी। C U S O four plus zinc, C U S O four पर जिंक की क्रिया कराएंगे तो Z N S O four मिलेगा, जिसे जिंक सल्फेट कहते हैं। ठीक है, चलिए एफ बराबर जी एम आर स्क्वायर गुरुत्वाकर्षण पर आधारित इस सूत्र पर आधारित एक जो है सवाल आया था आपके जो आपका फिजिक्स में, ठीक है, जिसमें एफ का मान पूछा गया था, बाकी जी एम और आर का मान आपको दिया गया था, सिंपल सा था। अगर ये सूत्र आपको याद होता तो आप आंसर निकाल सकते थे। चलिए ग्रीन मफलर यहाँ पर पूछा गया है, तो ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? पर्यावरण से दो तीन प्रश्न बन रहे हैं। ग्रीन मफलर ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। बहुत से लोग गलत करके आ जाते हैं, सोचते हैं ग्रीन ग्रीन तो भाई जो आपका वायुमंडल है, यानी कि ये जो है आपका वायु प्रदूषण से संबंधित होगा, लेकिन ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है ग्रीन मफलर। अब चलिए बताते हैं कि होता क्या है। देखिए तो ग्रीन मफलर पेड़ों और झाड़ियों की एक पंक्ति है जिसे शोर अवशोषक के रूप में काम करने के लिए लगाते हैं। रोडों के बगल बगल में जो है जो पेड़ों की पंक्तियां लगा देते हैं, उससे क्या होता है कि जो भी आपका शोर जो निकलता है, ध्वनि प्रदूषण जो होता है, पेड़ों के द्वारा सोख लिया जाता है। इसी को ग्रीन मफलर कहा जाता है। ठीक है, चलिए यह प्रदूषक गैसों को अवशोषित करके वायु प्रदूषण को भी कम करता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका जो मेन रीजन है क्यों ग्रीन मफलर का यूज़ किस लिए किया जाता है, तो आपका शोर के लिए किया जाता है, ध्वनि प्रदूषण के लिए ग्रीन मफलर का यूज किया जाता है। एक केजरीवाल वाला भी मफलर था, वो बात की बात है, ठीक है ना, वो भी आप जानते हैं। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसको हराकर की गई थी? काफी डीप घुमाकर पूछा, डीप तो नहीं है, घुमाकर पूछा है। तो घनानंद को हरा करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक है ना, मतलब घनानंद को हरा करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए देखते हैं, बिंदुसार, बिंदुसार के बाद अशोक आए, अशोक के बाद चंद्रगुप्त मौर्य आए, ठीक है। भारत में किलों का रत्न किसे कहा जाता है? तो सबको पता है, ग्वालियर के किले को भारत के किलों का रत्न भी कहा जाता है, इसे पूर्व का द्वार भी कहा जाता है और किलों का जिब्राल्टर भी कहते हैं। जिब्राल्टर ऑफ फोर्ट किसे कहते हैं? तो ग्वालियर के किले को कहते हैं। और शून्य की खोज कहाँ पर हुई थी? तो ग्वालियर के किले में ही शून्य की खोज हुई थी। यहाँ पर एक बोर्ड भी ऑलरेडी लगाया जा चुका है। तो यह सारे प्रश्न आपको याद रखना। अभी शून्य वाला प्रश्न आया था तो हमने जिब्राल्टर वाला भी बताया था और किलों का रत्न भी बताया था। अभी जब हमने प्रीवियस एग्जाम का जो एनालिसिस कराया था, ठीक है, तो वहीं से ये प्रश्न आ गया। इतना फायदा आपको मिल सकता है अगर आप लगातार वीडियो देखते रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। द्रौपदी मुर्मू कौन से क्रम की राष्ट्रपति हैं भारत की? तो पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, सबको पता है। और महिला में अगर पूछे तो दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, ये कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दो प्रश्न आज आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं, देखिए। और ये कैच the rain जो मुर्मू जी ने ही अभी दिल्ली में शुरू किया था, सुबह कोऑपरेटिव में आया था, तभी हमने आपको बताया था कि ये राष्ट्रपति मुर्मू हैं वो कौन से क्रम की हैं, ठीक है, और आपके पटवारी में आ गया, ठीक है। तो कैच the rain जो अभियान है वो दिल्ली से शुरू हुआ था और मुर्मू जी ने ही शुरू किया था, ठीक है।
चलिए पीएम क्रम कौन सा है पूछा जा सकता है, क्योंकि अब देखिए राष्ट्रपति पूछे हैं तो प्रधानमंत्री भी पूछेंगे, ठीक है। तो पंद्रहवें क्रम के पीएम है। अब वो पीएम का क्या नाम है, भारत के प्रधानमंत्री का क्या नाम है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। इतना तो आप जानते ही होंगे, अगर थोड़ा सा भी आपको जीके की नॉलेज होगी तो इतना कमेंट आप कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे कि भारत के प्रधानमंत्री कौन है, ठीक है। पंद्रहवें क्रम के प्रधानमंत्री है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं, अगर उपराष्ट्रपति की बात करते हैं तो जगदीप धनखड़ जी भारत के उपराष्ट्रपति हैं, चौदहवें क्रम के उपराष्ट्रपति हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये सारे क्रम आपको याद रखने हैं। और भारत के जो क्या नाम है आपके एमपी के उपराज्यपाल भी पूछे गए हैं, एमपी के राज्यपाल, तो ये भी आप देख लीजिएगा कि ये प्रश्न आया है कि नहीं आया राज्यपाल का, ठीक है। एक ही प्रश्न में, मतलब एक ही प्रश्न पत्र में इतने प्रश्न मुश्किल लगता है कि क्रम से पूछे जाए, लेकिन हो सकता आया हो तो आप पढ़ करके जरूर जाइएगा, ठीक है। रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर में स्थित है रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय। पूछा जाता है कि रानी दुर्गावती कौन से वंश की रानी थी, तो चंदेल वंश की राजधानी थी रानी दुर्गावती, ठीक है, मतलब राजधानी रानी थी रानी दुर्गावती, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, समुद्रगुप्त का शासनकाल कब से कब तक है ये पूछा गया है। तो समुद्रगुप्त का जो शासनकाल है वो 335 से 350 ईसा पूर्व से लेकर के 380 तक रहा है, ठीक है, ठीक है। और ये गुप्त वंश के चौथे राजा थे, याद रखिएगा। और इनको जो है भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। तो 335 या फिर 350 मिल सकता है से लेकर के 380 ईसा पूर्व तक इनका जो है शासनकाल रहा था। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी पूछा गया है, तो उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। और मुख्यमंत्री पूछे जाते हैं कि कौन थे उस समय पे, तो अर्जुन सिंह जो है वो उस समय मुख्यमंत्री थे, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से संबंधित हैं? तो अंजू बॉबी जॉर्ज एक एथलेटिक्स हैं, लंबी कूद से ये संबंधित हैं और कांस्य पदक इन्होंने ओलंपिक में जीता था, इसलिए ये प्रश्न पूछा गया अंजू बॉबी जॉर्ज के बारे में, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले की साक्षरता सबसे अधिक है? पहले भी हमने आपको जब एग्जाम एनालिसिस कराया था तो बहुत सारे प्रश्न बताए थे, उसमें इस प्रश्न को भी हमने डिस्कस किया था और आज देखिए सेम टू सेम वही प्रश्न रखा हुआ आ गया है। तो चलिए देख लेते हैं। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला जबलपुर है, इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत यहाँ की साक्षरता है। और सबसे कम साक्षरता दर की बात करते हैं तो वो आपके अलीराजपुर की है, ये आपको याद रखना, ठीक है। एमपी के लगभग सात से आठ प्रश्न एमपी के आए थे। पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ है मैथ में और रीजनिंग में पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ है, आगे आपको बताएंगे, ठीक है। वारेन हेस्टिंग का कार्यकाल जो है वो कब से कब तक था? तो वारेन हेस्टिंग का कार्यकाल 6 दिसंबर 1732 से 22 अगस्त 1818 तक इनका कार्यकाल था, याद रखिएगा। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में कनाडा में किस प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुए थे? आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर कनाडा के जो है मॉन्ट्रियल शहर में 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी में जो है छियालीस देशों ने यहाँ पर हस्ताक्षर किए थे। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो कनाडा में हुआ था उन्नीस सौ सतासी में, याद रखिएगा। पूरा डिटेल हमने आपको बता दिया है कितने देशों ने इसमें जो है साइन वगैरह किए थे, ठीक है। कम समय में अधिक से अधिक हम आपको जानकारी दे रहे हैं, सारे पेपर का एनालिसिस करा रहे हैं और इससे पहले हम कोऑपरेटिव का करा चुके हैं, इसके बाद भी कोऑपरेटिव का लेकर आएंगे, MP patwari सेकंड शिफ्ट भी लेकर के आएंगे। अब इतना हम आपके लिए कर रहे हैं तो आपका एक लाइक करना तो बनता है मेरे भाई, है ना। लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेंगे। अभी कंप्यूटर के बारे में एक बहुत बड़ी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। देखिए एनआईसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? देखिए तो राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी कि एनआईसी 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसका जो है वो नई दिल्ली में है, याद रखिएगा, ठीक है। फुल फॉर्म है राष्ट्रीय सुरक्षा विज्ञान केंद्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोहरिया किसकी उपजनजाति है? ऐसा कुछ प्रश्न था, सही प्रश्न हमको मिल नहीं पाया है, लेकिन बोहरिया उपजनजाति से संबंधित एक प्रश्न था। इनमें से किसके द्वारा बायोगैस नहीं बना बनाई जा सकती है? तो बहुत सारे उसमें ऑप्शन दिए थे, मीथेन वगैरह बहुत सारे दिए थे, लेकिन उसमें मिट्टी भी ऑप्शन थी, तो मिट्टी के द्वारा बायोगैस का निर्माण नहीं किया जाता है, याद रखिएगा। प्रतिरोध का मात्रक पूछा गया तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, सबको पता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। शरीर के किस भाग के द्वारा जोड़ घटाव गुणा भाग जो है किया जाता है? तो सबको पता है मस्तिष्क के द्वारा ही ये गणितीय संक्रियाएं की जाती हैं। मानव में जो है मस्तिष्क के द्वारा की जाती हैं और कंप्यूटर में एएलयू के द्वारा की जाती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से गैर धातु कौन सी है? तो बहुत सारी धातु दी हुई थी, एक उसमें ऑक्सीजन भी दिया होता तो ऑक्सीजन गैस होती है, धातु नहीं होती है, तो ऑक्सीजन आपका आंसर हो जाएगा। हैजा किसकी वजह से होता है? तो पता है आपको हैजा जीवाणु की वजह से होता है, ठीक है। ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन का परमाणु द्रव्यमान का अनुपात पूछा गया था। सबका परमाणु द्रव्यमान आपको याद होगा तो आप आराम से रेशियो इसका निकाल सकते हैं। एड्स रोग किस वायरस की वजह से होता है? तो एचआईवी वायरस की वजह से एड्स रोग होता है। एचआईवी की फुल फॉर्म आप याद करके जाइएगा, पूछा जा सकता है। गतिज ऊर्जा का सूत्र पूछा गया था तो के ई बराबर काइनेटिक एनर्जी बराबर one upon two M V square जो है ये इसका सूत्र होता है गतिज ऊर्जा का। याद रखिएगा फिजिक्स में दो न्यूमेरिकल भी आ जाए हैं, थोड़ा सा परिवर्तन मिला है, जो आपका साइंस और जीके अच्छे नंबर की आई हुई है इस बार, मतलब अच्छे जो है काफ़ी अच्छे मार्जिन में आपकी एमपी जीके, जीके और साइंस मिलकर के आई है, ठीक है। चलिए वायु प्रदूषण किसकी वजह से होता है, फिर से पूछ लिया है। प्रदूषण से एक प्रश्न आ रहे हैं, चाहे वो मिट्टी का प्रदूषण हो, वायु प्रदूषण हो, जल प्रदूषण हो, एक प्रश्न जरूर आता है। तो कारखानों के धुएं की वजह से वायु प्रदूषण होता है और कारखानों के निकले हुए जल की वजह से नदियों में प्रदूषण होता है, यानी कि जल प्रदूषण होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। शौचालय को स्वच्छ रखने के लिए कौन सा जीवाणु उसमें डाला जाता है? आपको पता है बायो टॉयलेट शुरू हो चुके हैं, तो बायो टॉयलेट में कौन सा जीवाणु डाला, डाला जाता है? तो एनारोबिक बैक्टीरिया होते हैं जो बायो टॉयलेट में डाले जाते हैं, जो मानव मल को पानी और गैसों में बदल देते हैं, याद रखिएगा।
का जन्म कब हुआ था? तो देखिए माधवराव सिंधिया का जन्म 10 मार्च 1945 को मुंबई में हुआ था। कुछ अन्य जानकारी देख लें उनके बारे में, तो वे भारतीय राजनीतिज्ञ थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में मंत्री भी रहे थे। 1961 में अपने पिता जीवाजी राव की मृत्यु के पश्चात ग्वालियर के अंतिम नाम मात्र के महाराजा बने थे। कौन? जो जी आपके माधवराव सिंधिया थे, ठीक है। बाकी बात करते हैं तो 26वें संविधान संशोधन के बाद रियासतों को पूर्ण रूप से भारत सरकार में मिला लिया गया, यानी जब 26वां संविधान संशोधन हुआ उसके बाद में राजा रजवाड़ों के पास जो भी जमीन थी वो भारत सरकार की जमीन हो गई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न था बांधवगढ़ नेशनल पार्क किस जिले में आता है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान भारत के मध्य प्रदेश राज्य के उमरिया जिले में स्थित है, एक बाघ अभ्यारण्य है, ठीक है, वन्य अभ्यारण्य है। यह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। इसका क्षेत्रफल चार
वर्ग किलोमीटर है। इसके बारे में ऑलरेडी हम आपको पहले भी पढ़ा चुके हैं जब हम एग्जाम एनालिसिस पटवारी का ही कर रहे थे, तो बहुत प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। तो पूरे वीडियो को बहुत ध्यान से आपको देखना, क्योंकि कंप्यूटर के सेम टू सेम प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। और ये जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ राष्ट्रीय उद्यान है और काफी फेमस है ये बत्तीस पहाड़ियों से घिरे होने की वजह से। अगला प्रश्न है, ग्रेनाइट चट्टानें किसका उदाहरण है? तो आग्नेय चट्टान का उदाहरण होती है ग्रेनाइट की चट्टानें, ठीक है। अगला प्रश्न आया था जो आज चर्चा का विषय बना हुआ है कि जो बिना मीनार की मस्जिद है वो कहाँ पर स्थित है? तो देखिए भारत में बिना मीनार की जो मस्जिद है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। एकमात्र ऐसी मस्जिद है जो बिना मीनार की बनी हुई मस्जिद है, ठीक है, मध्य प्रदेश में है। अब वो मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर है तो आइए देख लेते हैं। तो चंदेरी की जामा मस्जिद में तीन संगमरमर के गुम्बद, यानी चंदेरी में स्थित है ये जामा मस्जिद जो बिना मीनार की, ठीक है। अन्य सभी मस्जिदों की तरह मीनार नहीं है। इस जामा मस्जिद की नींव किसने रखी थी? तो पूछा जा सकता है कि भाई जामा मस्जिद है बिना मीनार वाली, तो नींव किसने रखी थी? क्योंकि एक टॉपिक भी आप पकड़ ले रहा है तो उसके बारे में पूरा डिटेल में आपसे पूछ रहा है, ठीक है। जैसे आपका चंदेल प्रश्न, चंदेल वालों से प्रश्न आया था ना, खजुराहो के मंदिर किसने बनवाए थे, अब उसी खजुराहो से ही बहुत सारे प्रश्न बन रहे हैं। आज भी खजुराहो से एक प्रश्न बना हुआ, ठीक है, काफी डीप प्रश्न था। तो बलबन के शासनकाल के दौरान इसकी नींव रखी गई थी। मस्जिद की बात करते हैं तो मस्जिद पत्ती अलंकरण, सजावट और पुष्प और ज्यामितीय स्वरूप में जो है इसकी सजावट की गई है। मस्जिद में 200 लोगों की क्षमता है और इस क्षेत्र की सबसे पुरानी मस्जिदों में से ये एक है, ठीक है। ये पूरी इतनी जानकारी काफी है आपको जामा मस्जिद बिना मीनार वाली के बारे में। चंदेरी में ये मस्जिद स्थित है। आजकल देखिए प्रश्न में जो है आपके प्रश्न पत्र में किले, मस्जिद, मंदिर, ये सब बहुत प्रश्न पूछ रहे हैं, ठीक है। तो डीपली पढ़ करके जाइएगा। चलिए अब बात करते हैं इटली की जो महिला प्रधानमंत्री हैं वो अभी हाल ही में कौन बनी है, ये प्रश्न पूछा गया है और ये करंट का ही प्रश्न है 2022 का। तो देखिए राइट विंग की नेता जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है, क्योंकि जो पहली चीज जो भी हो रही है, पहली महिला प्रधानमंत्री, पहला कोई प्रधानमंत्री बन रहा है, पहली बार कोई गोल्ड जीता है, तो ये सारे प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं, ठीक है। तो जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। इटली की बात करते हैं तो इटली की राजधानी जो है वो रोम है और रोम टाइबर नदी के किनारे स्थित है। यह प्रश्न भी कई बार बना हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान, इसके बारे में पहले भी हम आपको बता चुके हैं, पहले भी ये प्रश्न आया है, आइए एक बार फिर से देख लेते हैं। तो कहाँ पर स्थित है? तो संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान सीधी में स्थित है, ठीक है। तो देखिए संजय राष्ट्रीय उद्यान जो संजय डुबरी टाइगर रिजर्व का एक हिस्सा है, घूमने के लिए सबसे लोकप्रिय स्थान है। 2008 में इसको अभ्यारण्य बनाया गया था। प्रश्न पूछा कि संजय कहाँ पर है, तो संजय सीधी में स्थित है। हमने आपको ट्रिक भी समझाई थी, संजय बहुत सीधा है, यानी संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी जिले में स्थित है, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेंगे। लगातार हर एग्जाम का एग्जाम एनालिसिस हम आपके पास में लेकर के आते रहते हैं, ठीक है। चलिए कोई भी एग्जाम हो, हर एग्जाम का भी हम कोऑपरेटिव का भी एग्जाम एनालिसिस करा रहे हैं, इसके बाद पटवारी का करा ही रहे हैं, इसके बाद में जेल प्रहरी का भी कराएंगे, ठीक है, वनरक्षक का भी हम कराएंगे, ठीक है।
चलिए, चंबल नदी मध्य प्रदेश के अलावा अन्य किस राज्य से होकर के बहती है? प्रश्न का सही आंसर है राजस्थान से बहती है। कुछ अन्य जानकारी देख लीजिए इस प्रश्न के बारे में। तो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ के चौरासीगढ़, सैकोटा तथा धौलपुर, सवाई माधोपुर, मध्य प्रदेश के धार, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर, भिंड, मुरैना आदि जिलों से होकर के बहती है। अब कोई भी जिला पूछ ले कि किस किस जिले के किनारे से जो है, कौन सा जिला जो है चंबल नदी के किनारे स्थित है, तो चाहे राजस्थान का पूछे चाहे मध्य प्रदेश का पूछे, आप आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। इतनी ही जानकारी काफी है। अब उसके बारे में पूरा मतलब खोजबीन कर करके और मतलब पूरा उस पर रिसर्च करके बताने से कोई मतलब नहीं है, आपका केवल समय बर्बाद होगा, ठीक है। इतना डीप में प्रश्न नहीं पूछा जा रहा है एमपी का, ऊपर ऊपर से ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है। आर्यों का प्रमुख भोजन क्या हुआ करता था, प्रश्न पूछा गया है। आर्य भोजन के रूप में क्या ग्रहण करते थे? आज जो है हिस्ट्री के भी प्रश्न आए हुए हैं, सिंधु घाटी सभ्यता से भी प्रश्न आया है, आर्यों से भी प्रश्न आया है, ठीक है। तो आर्यों का प्रमुख भोजन दूध और उसके उत्पाद हुआ करते थे, ठीक है। कहीं कहीं पर बताया गया है कि आर्य जो है वो गौमांस खाते थे, हालांकि ऐसा कहीं पर लिखा हुआ नहीं है, लेकिन ऑप्शन में दिया होता दूध और जो है दूध से बने उत्पाद, ठीक है। अब एक प्रश्न बनता है कि गाय को ऋग्वेद में क्या कहा गया है, प्रश्न कई बार बन रहा है क्योंकि हिस्ट्री के प्रश्न आ रहे हैं, तो अब ऐसे ऊपर ऊपर से जो नॉर्मल प्रश्न है हिस्ट्री के वो बनेंगे। अब तो गाय को जो है मतलब आपके ऋग्वेद में अघन्या कहा गया है, अघन्या का मतलब है न मारने योग्य, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुगल सल्तनत के उत्तराधिकारी से संबंधित एक प्रश्न था कि इसका उत्तराधिकारी कौन था, तो आइए देख लेते हैं, पूरा मुगल सल्तनत ही हम पढ़ लेते हैं क्योंकि एक न एक प्रश्न बनेगा। तो सबसे पहले बाबर आया था 1526 से 1530 तक, ठीक है, टाइम पीरियड भी पूछ रहे हैं। हुमायूं आया था 1530 से 1540, एक कार्यकाल था। 1555 से 1556 दूसरा कार्यकाल था, ठीक है। अकबर आया 1556 से 1605, अकबर का उत्तराधिकारी जहांगीर 1605 से 1627, उसके बाद शाहजहां 1627 से 1658, फिर औरंगजेब 1658 से 1707। इतनी जानकारी आपके लिए सफिशियंट है। उसके अलावा हम आपको बता दें कि कंप्यूटर के 15 मार्च से लेकर के आज तक फर्स्ट फेज में जितने भी आपके पटवारी प्रश्न बने हैं उनकी पीडीएफ तैयार हो चुकी है। कल आपको उसकी पूरी वीडियो मिल जाएगी, वो भी वीडियो मुश्किल से 15 या 18 मिनट की होगी। लगभग 150 प्रश्न जो अभी तक आए हुए हैं बार बार रिपीट होकर के, वो सारे प्रश्न कल आपको मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए, जिससे कि जैसे ही हम वो वीडियो अपलोड करें वो आपके पास में पहुंच जाए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है? प्रश्न का सही आंसर है उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा की अध्यक्षता करता है। संविधान में बताया गया है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। अब देखिए राज्यसभा पूछ लिया है, इससे पहले पूछा गया था कि जो दो लोग मतलब दोनों सदन एक साथ में जो अब बैठक करते हैं उसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो लोकसभा अध्यक्ष करता है, आर्टिकल 108 में बताया गया है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको ऊपर ऊपर से पढ़ करके जानी है, ठीक है। आगे बढ़े, वर्तमान में बात करते हैं तो श्री जगदीप धनखड़ चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं, याद रखिएगा, और ये राज्यसभा के पदेन सभापति भी हैं और चौदहवें उपराष्ट्रपति भी हैं भारत के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खजुराहो के किस मंदिर पर सर्वाधिक चित्रकारी की गई है? अब ये प्रश्न बना हुआ है, काफी डीप प्रश्न है, इसका आंसर अभी मिल नहीं पाया है, ठीक है। बाकी अगर मिलेगा जैसे ही तो हम अगली वीडियो में इसके बारे में आपको बता दें, क्योंकि ऑप्शन नहीं मिल पाया, ऑप्शन मिलता तो आंसर भी मिल जाता, ठीक है। कवक अपना भोजन कैसे बनाते हैं? तो कवक अपना भोजन मृत एवं अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करते हैं और इसीलिए कवकों को मृतोपजीवी भी कहा जाता है, क्योंकि ये मृत भोजन के ऊपर जो है आश्रित रहते हैं।
दर्पण सूत्र से एक न्यूमेरिकल पूछा गया था, दर्पण सूत्र से अब न्यूमेरिकल शुरू हो गए हैं, यही पैटर्न चेंज हुआ है। पहले फिजिक्स के कम प्रश्न थे, अब फिजिक्स के न्यूमेरिकल भी आने शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो दर्पण का सूत्र देख लीजिए, जो भी पूछा गया होगा आप सॉल्व कर सकते हैं। दर्पण सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon U plus one upon V, ठीक है, जहां एफ फोकल लंबाई है, वी दर्पण से छवि की दूरी है और यू जो है वो दर्पण से वस्तु की दूरी है। इनमें से कोई तीन चीजें दी गई होंगी, एक चीज आपसे पूछ लेगा, ठीक है, तो सॉल्व कर सकते हैं आप। हंसाने वाली गैस किसे कहते हैं? तो नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ इसका सूत्र होता है, इसे हंसाने वाली गैस कहते हैं। अब आपसे शुष्क बर्फ पूछा जा सकता है, ठीक है, भारी जल पूछा जा सकता है, तो ठोस कार्बन सी ओ टू, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं, डी टू ओ को भारी जल कहते हैं। ये सारी चीजें आपको पढ़ लेनी है, ठीक है। दांत का सबसे मजबूत भाग कौन सा होता है? तो दांत का सबसे मजबूत भाग इनेमल होता है, ये प्रश्न पूछा गया था।
का संबंध किस शहर से है? तो ये एक गायिका है। आज यह प्रश्न पूछा गया है कि किस सम, किस शहर से इनका संबंध है, तो ये मध्य प्रदेश के इंदौर की रहने वाली हैं पलक मुच्छल, जो कि एक जो है गायिका है, ठीक है। चलिए आपको डिटेल में कुछ जानकारी दे देते हैं। तो पलक मुच्छल का जन्म 30 मार्च उन्नीस सौ बानवे के दिन भारत के मध्य प्रदेश राज्य के इंदौर शहर में एक मध्यम वर्गीय महेश्वरी और मारवाड़ी परिवार में जो है इनका जन्म हुआ है और ये एक पार्श्व गायिका है, ठीक है। चलिए गाना की बात कर लेते हैं। तो इनका पहला गाना था टाइगर फिल्म में लापता, जो गाना था वो इनका पहला गाना था, ठीक है। अगला देखते हैं, विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो आपको पता है विश्वामित्र पुरस्कार जो है वो खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है, जो कोच होते हैं उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। चलिए कुछ जानकारी देखते हैं इस पुरस्कार के बारे में, क्योंकि अब ये पुरस्कार जरूर से जरूर रिपीट होगा। दो तीन पुरस्कार जो आज आए हैं वो आपको आगे की शिफ्ट में भी देखने को मिल सकते हैं। तो विश्वामित्र पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। विश्वामित्र पुरस्कार ऐसे प्रशिक्षकों यानी कि कोच को दिया जाता है जिसके कम से कम दो खिलाड़ियों ने पिछले पांच वर्षों में कम से कम दो बार राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में दो स्वर्ण, चार रजत एवं छह कांस्य पदक जीते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या होगा कि वो जो है लाइन बना करके दे देंगे, बताइए इनमें से कौन सा विश्वामित्र पुरस्कार के बारे में सही है। तो डिटेल में आपको जानकारी लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। और ये डिटेल में जानकारी आपको सिर्फ और सिर्फ Success junction यूट्यूब चैनल पर ही मिलती है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और बता दें। आप विश्वामित्र पूछ लिया तो विक्रम भी आपसे पूछ सकते हैं। विक्रम पुरस्कार देख लीजिए। विक्रम पुरस्कार मध्य प्रदेश में सर्वोच्च राज्य स्तरीय खेल पुरस्कारों में से एक है। यह वरिष्ठ खिलाड़ियों को खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। पुरस्कार की घोषणा मध्य प्रदेश में खेल और युवा कल्याण विभाग के द्वारा की जाती है और यह पुरस्कार वर्ष दो हज़ार दो में जो है शुरू किया गया था। ये विक्रम भी आप देख करके जाएंगे, आपसे आगे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब एक जो है एकलव्य पुरस्कार बहुत ज्यादा चर्चा में रहा, इसलिए हम आपको बता दे रहे हैं। छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को भोपाल के रविंद्र भवन में एकलव्य पुरस्कार के लिए प्रीति रजक, जिनका संबंध शॉटगन से है। अब ये पूछा जाएगा, लोग कह रहे हैं सर कहाँ से खिलाड़ी आ रहे हैं, समझ में ही नहीं आ रहा है, पहली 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 बार हम नाम सुन रहे हैं। आज भी पूछा गया है, जिज्ञासा राजपूत करके एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो वो भी हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो इन्हीं प्रश्नों को पूछा जा रहा है, जिनने थोड़ा सा भी कुछ नया किया है ना, उनको पूछ ले रहे हैं। तो इस शॉटगन में जो है इनका भी पुरस्कार दिया गया है प्रीति रजक, जो कि शॉटगन से संबंधित है।
देख लीजिएगा, ये प्रश्न आगे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इनका नाम जो है पुकारा गया है एकलव्य पुरस्कार के लिए, तो इनको याद रखिएगा, इनका खेल भी जरूर याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रीति को सीएम शिवराज सिंह चौहान ने पुरस्कार दिया, आप याद रखिएगा, शॉटगन से संबंधित है। चलिए, इनमें से किसे कुमार गंधर्व पुरस्कार नहीं दिया जाता है? तो नहीं का ऑप्शन तो पता नहीं है, लेकिन किस किस क्षेत्र में दिया जाता है वो हम आपको बता देते हैं। तो कर्नाटक संगीत, शास्त्रीय संगीत, हिंदुस्तानी संगीत में जो है ये पुरस्कार दिया जाता है, कुमार गंधर्व पुरस्कार, ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ जानकारी आपको बता दें तो कलाकारों की आयु 25 से 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। हर साल पुरस्कार के लिए भारतीय शास्त्रीय संगीत, कर्नाटक संगीत और हिंदुस्तानी तीनों संगीतों में जो है ये पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। चलिए कुमार गंधर्व के बारे में बता दें तो राष्ट्रीय कुमार गंधर्व सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ बानवे में संगीत के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रतिभाओं को दिए जाने वाले वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन में जो है ये दिया जाता है। ये पुरस्कार राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के एक भारतीय शास्त्रीय गायक पंडित कुमार गंधर्व के नाम पर इसको दिया जाता है। ये थोड़ा सा आपको याद रखना है, डेट जरूर याद रखिएगा कब इसको स्थापित किया गया था, ठीक है। अगला देखते हैं तो मध्य प्रदेश आदिवासी जनजाति संग्रहालय किस सन में बना था। अब इसके दो यहाँ पर निकल के आए हैं और जो आप ऑप्शन तो पता नहीं क्या था, लेकिन दो बता दें। अगर उन्नीस सौ चौवन दिया है तो छिंदवाड़ा वाला जो है वो उन्नीस सौ चौवन में उसकी स्थापना हुई थी, और जो नवीन करंट अफेयर का दिया है तो दो हज़ार तेरह में भोपाल में भी जो है एकमात्र देश का आदिवासी संग्रहालय ऐसे करके जो है एक न्यूज़ काफ़ी चली थी, तो भोपाल वाला दो हज़ार तेरह में था। अब ऑप्शन में क्या था ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। बा-, बाकी भोपाल वाले के बारे में हम आपको जानकारी दे देते हैं, देख लीजिए। तो जनजातीय संग्रहालय की स्थापना राजधानी भोपाल के श्यामला हिल्स पर 6 जून 2013 को की गई थी। करीब 2 एकड़ में फैले इस संग्रहालय को 35 करोड़ 20 लाख रुपए के बजट में बनाया गया है। इस संग्रहालय का प्रतीक चिन्ह जो है वो बिरछा जो है वो इसका प्रतीक चिन्ह है। छोटी छोटी बातों को आपको याद करके चलना क्योंकि पूछा जा सकता है, ठीक है। बाकी आदिवासी की बात कर लेते हैं तो वर्तमान आदिवासी प्रतिशत जो है मध्य प्रदेश में इक्कीस पॉइंट जीरो प्रतिशत आदिवासी निवास करते हैं। संख्या में बात करें तो एक सौ तिरपन दशमलव सोलह लाख आदिवासी वर्तमान में मध्य प्रदेश में निवास कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी तो भाई छाई हुई है, सतपुड़ा को अच्छे से पढ़ लो, छोटी छोटी बातों को पढ़ लो, क्योंकि सतपुड़ा डेली आ रहा है, ठीक है। और डेली हम आपको एग्जाम एनालिसिस करा रहे हैं। कल भी हमने सतपुड़ा के बारे में काफी चीजें आपको बताई थी और आज भी हम बताने वाले हैं। तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी किन दो नदियों के बीच सीमा का विभाजन का कार्य करती है? तो नर्मदा और ताप्ती के बीच में सीमा विभाजन का कार्य सतपुड़ा पर्वत श्रेणी करती है। कुछ जानकारी देखिए तो सतपुड़ा भारत के मध्य भाग में स्थित एक पर्वतमाला है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी नर्मदा एवं ताप्ती की दरार घाटियों के बीच राजपीपला पहाड़ी, महादेव पहाड़ी एवं मैकल श्रेणी के रूप में पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तृत है। याद रखिए पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तृत है। अब पूछा जाए कि कहां तक विस्तृत है तो याद रखिएगा इसका विस्तार छोटा नागपुर के पठार तक है, ठीक है। तो छोटा नागपुर के पठार तक ये आपकी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी फैली हुई है, ये आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। बाकी सतपुड़ा के बारे में कल वाली वीडियो हम काफी चीजें आपको बता चुके हैं। एक बार सारे एनालिसिस देख लीजिए, 15 मार्च से हमने शुरू कर दिया था, आज तक के सारे एनालिसिस देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। अभी तक तो हम देख चुके हैं कम से कम 60-70 प्रश्न एज इट इज बिल्कुल वैसे के वैसे ही रिपीट हो चुके हैं, चाहे कंप्यूटर की बात करें चाहे आप इसकी जीके की बात करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले एक बात और आपको बता दें, कंप्यूटर के पंद्रह मार्च से अब तक जितने भी प्रश्न आए हैं उसकी वीडियो हमने कल अपलोड कर दी है, ठीक है। ये वीडियो जैसे ही खत्म होगी तो इसकी स्क्रीन पर ही आपको वीडियो मिल जाएगी, क्लिक करके वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि वे प्रश्न डायरेक्ट रिपीट हो रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न था कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन जो है वो भारत का वायसराय था। कहा भी गया है कि कांग्रेस जो है वो डफरिन की मस्तिष्क की उपज थी, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो लॉर्ड डफरिन अठारह सौ चौरासी में लॉर्ड रिपन के बाद भारत का वायसराय बन के आया था। और आपको पता है कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तो यही था उस समय, ठीक है। चलिए आप कांग्रेस के बारे में कुछ बता दें, क्योंकि कांग्रेस आई है तो कुछ ना कुछ पूछेंगे अब, क्योंकि वो एक टॉपिक पकड़ लेता है फिर इस टॉपिक से काफी सारे प्रश्न बनते हैं। देख लीजिए, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बहत्तर प्रतिनिधियों की उपस्थिति के साथ अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को बम्बई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुई थी। इसके संस्थापक यानी महासचिव कौन था? तो ए ओ ह्यूम जो है ये इसके महासचिव थे। कई बार ए ओ ह्यूम का फुल नाम भी पूछा गया है, तो जनरल एलन एक्टोविन इन ह्यूम जो है वो इनका पूरा नाम था। थोड़ा सा स्पीड ज़्यादा रखना चाह रहे हैं क्योंकि हम कम समय में पूरी जानकारी आपको देना चाह रहे हैं। समय आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है, इसीलिए हम कहते हैं कि थोड़े से समय में पूरी जानकारी देख करके और आप तैयारी में लग जाइए, ज़्यादा समय मत व्यतीत कीजिए एग्जाम एनालिसिस देखने में इधर उधर, ठीक है ना। सारी चीज़ें हम आपको एक साथ प्रोवाइड करा देते हैं, तो क्यों इधर उधर भटकना है, ठीक है। कट ऑफ तक हम आपको बता देते हैं शिफ्ट का। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत जो है वो किस योजना के तहत स्वतंत्र हुआ था? तो सही आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन योजना के तहत जो है भारत को स्वतंत्रता मिली थी। अब पूरी जानकारी आपको दे देते हैं, देख लीजिए। तो 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस माउंटबेटन योजना प्रस्तुत की गई। इसका प्रमुख बिंदु था कि आगामी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारत को भारत को दो भागों में जो है विभाजित करके इसको स्वतंत्र कर दिया जाएगा और वे दो भाग जो होंगे पूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश भारत और पाकिस्तान बन करके जाएंगे, ठीक है। ये ये लोग जो है इनको बना करके जाएंगे भारत और पाकिस्तान का, ठीक है। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बिल्कुल पूछा जाएगा आगे, तो याद रखिएगा। अब देखो डफरिन पूछा है तो अब प्रधानमंत्री पूछेंगे, तो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री उस समय कौन था? तो क्लीमेंट एटली जो है वो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। हम इसलिए पूरा प्रश्न भी बताते हैं और आज क्या पूछा गया और क्या आगे उससे रिलेटेड पूछा जा सकता है वो सारी जानकारी आपको देते हैं। तो एक लाइक तो बनता है भाई इतनी मेहनत के लिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। महाजनपद काल की हमने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, जाकर के जरूर देख लीजिएगा। ट्रिक से हमने आपको बताया कि महाजनपद काल उनकी राजधानी कैसे याद कर सकते हैं। आज प्रश्न पूछा गया था महाजनपद काल में कौन सी ऐसी जनपद है जो लोकतांत्रिक या फिर गणतांत्रिक थी? तो सही आंसर है वज्जी और मल्ल, ऐसी दो जो है महाजनपद थी जो लोकतांत्रिक या फिर गणतांत्रिक थी, ठीक है। देखिए बाकी एक अब ये पूछा जाएगा उससे रिलेटेड, देखिए गणतांत्रिक लोकतांत्रिक पूछ लिया, अब ये पूछा जाएगा कि साउथ में कौन सी थी, दक्षिण में कौन सी थी, तो वो भी हम आपको बता देते हैं। सोलह महाजनपदों में अस्मक ही एक ऐसा महाजनपद था जो दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के किनारे स्थित था। तो अस्मक कहाँ पर था? दक्षिण में था, बाकी सारी उत्तर में थी, ठीक है। वज्जी और मल्ल जो है वो गणतंत्रात्मक व्यवस्था थी और बाकी सब में क्या थी? राजतंत्रात्मक थी। ये सारी चीजें आपको एक एक छोटे छोटे फैक्ट याद करके जाने हैं जो मैं आपसे कह रहा हूँ। एक पॉइंट पकड़ लेता, अब महाजनपद पकड़ लिया ना, अब महाजनपद से कई सारे प्रश्न बनेंगे। साउथ वाला प्रश्न जो है ना, कौन सी महाजनपद साउथ में है, देख लेना, मैं आपको बताऊंगा कि एक ना एक शिफ्ट में ये प्रश्न पूछा जाने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
किशोर कुमार अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, ये प्रश्न भी पूछा गया है, हमारे पास भेजा गया है, दो तीन लोगों ने भेजा, इसलिए हमने इसको शामिल किया है। अब पूछा गया है कि नहीं, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अब अगर भेजा है तो हम आपको बता देते हैं, ठीक है, हो सकता है पूछा गया हो। तो किशोर कुमार अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा के क्षेत्र में जो है वो दिया जाता है। नहीं पूछा तो आगे पूछ लेंगे, ठीक है ना। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान मध्य प्रदेश शासन द्वारा हिंदी सिनेमा के क्षेत्र में निर्देशन, अभिनय, पटकथा और गीत लेखन के क्षेत्र में जो है दिया जाता है, जो लोग विशेष योगदान करते हैं, ठीक है। अब ये तो हमने आपको बता दिया। अब कुछ ऐसे पुरस्कार देख लीजिए जिनकी राशि अब आपसे पूछी जा सकती है, कितने पुरस्कार में कितनी राशियां दी जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा राशि दी जाती है राष्ट्रीय महात्मा गांधी सम्मान में 10 लाख रुपए की राशि दी जाती है। अब सम्मान से ऐसे प्रश्न आएंगे राशि वाले, ठीक है। राष्ट्रीय कबीर सम्मान में 3 लाख रुपए दिए जाते हैं। और देख लीजिए राष्ट्रीय तानसेन सम्मान में जो कि हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से संबंधित है, 2 लाख रुपए दिए जाते हैं। तानसेन समारोह हमने आपको पहले ही बताया था, ग्वालियर में होता है, हजीरा नामक स्थान पर होता है, ठीक है। तानसेन और मोहम्मद गौस का मकबरे पर होता है, दोनों मकबरे एक ही जगह है, ठीक है। चलिए राष्ट्रीय कालिदास सम्मान शास्त्रीय संगीत से संबंधित है और 2 लाख रुपए इसमें दिए जाते हैं। ये सब आपको पढ़ करके जाना है, आपके आगे एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जिज्ञासा राजपूत। अब देखिए जिसको नहीं पता होगा जिज्ञासा राजपूत के बारे में तो वो इसको बिल्कुल गलत करके आया होगा। तो चलिए हम बताते हैं कि जिज्ञासा राजपूत ने आखिर ऐसा क्या किया है जिस वजह से ये प्रश्न बना है, ठीक है। तो जिज्ञासा राजपूत का संबंध किस क्षेत्र से है? तो मुक्केबाजी से इनका संबंध है। चलिए देखते हैं इन्होंने क्या किया है। तो राजपूत जो जिज्ञासा राजपूत हैं एशियन चैंपियनशिप में भारत की चुनौती पेश करेंगी। अब वो एशियन चैंपियनशिप जो है खेलने जा रही हैं, ठीक है। उसने नेशनल ट्रायल में पंजाब और महाराष्ट्र के खिलाड़ियों को हराया है। तो मध्य प्रदेश की ऐसी खिलाड़ी हैं जिन्होंने पंजाब और महाराष्ट्र के खिलाड़ियों को हराया है और जा रही हैं कहां पर, एशियन चैंपियनशिप में भाग लेने, मुक्केबाजी से संबंधित है, इसलिए यह प्रश्न बना है। इसीलिए हम आपसे कह रहे हैं वो शॉर्ट गन वाला प्रश्न आप याद रखिएगा, आगे आपसे पूछा जाएगा कौन है रजक करके कोई जो हमने आपको ऊपर बताया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह हमारा एनालिसिस आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कोई भी एग्जाम हो, इसके बाद में आपका वो शुरू होगा, वनरक्षक वाला शुरू होगा, mpsi, MP police, हर एक एग्जाम का एनालिसिस ऐसे ही हम डेली बेस पर लेकर के आते रहेंगे। इसके बाद शाम वाली शिफ्ट का भी लेकर के आएंगे, ऐसे ही सेम टू सेम हर एक प्रश्न के बारे में डीप जानकारी जो आगे आपकी बनेगी। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लेंगे, ठीक है। देखिए मध्य प्रदेश में बच्चों के अल्प पोषण स्तर में कितनी कमी लाना जो है वो लक्ष्य रखा गया है, तो 6% की कमी लाना लक्ष्य रखा गया है। चलिए कुछ जानकारी आपको दें तो 0 से 6 वर्ष के बच्चों का अल्प पोषण से बचाव एवं इसमें कुल 6% की जो है कमी लाने का लक्ष्य रखा गया है, क्योंकि प्रतिवर्ष जो है वो 2% कमी लाएंगे, ऐसा इन्होंने कहा है, ठीक है। प्रतिवर्ष दो प्रतिशत कमी लाएंगे और 6% इनका टारगेट रखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय राजमार्ग परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने अभी हाल ही में 7 परियोजनाओं का उद्घाटन मध्य प्रदेश में कहां पर किया? तो सही आंसर है रीवा में जो है वो इन्होंने उद्घाटन किया है। कुछ जानकारी देखते हैं तो केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने मध्य प्रदेश के रीवा में 204 किलोमीटर की कुल लंबाई वाली दो टू फोर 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 करोड़ रुपए की 7 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का इन्होंने उद्घाटन किया है। ये प्रश्न आपका बना था, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब यहाँ से केंद्रीय मंत्री का नाम जरूर याद रखिएगा, आगे भी प्रश्न बन सकता है। साइंस की बात करें तो नमक का रासायनिक नाम आज पूछा गया था, सोडियम क्लोराइड जो है वो नमक का रासायनिक नाम होता है और NaCl इसका सूत्र होता है। अब प्रश्न क्या, अगर डीप बनाएंगे तो क्या प्रश्न बनाएंगे, नमक कितने प्रकार का होता है? तो नमक जो है आपका 4 प्रकार का होता है, कौन कौन सा है देख लीजिए। तो विभिन्न प्रकार के नमक होते हैं, अर्थात अम्लीय नमक, मूल नमक, तटस्थ नमक और दोहरा नमक, ये चार प्रकार के नमक होते हैं। आगे प्रश्न बन सकता है, ठीक है। डिप्थीरिया रोग किसकी वजह से होता है? तो कोराइन बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक बैक्टीरिया की वजह से जो है डिप्थीरिया रोग होता है। कुछ जानकारी देखिए तो डिप्थीरिया एक संक्रामक रोग है। यह रोग कोराइन बैक्टीरियम डिप्थीरिया के कारण होता है, जो कि मुख्यतः गले और ऊपरी वायुमार्ग को संक्रमित करता है तथा टॉक्सिन एवं अन्य अंगों को भी ये प्रभावित करता है। ये थोड़ा सा आपको पढ़ करके जाना है। डिप्थीरिया और काली खांसी के लिए टीका कौन सा लगता है? तो डीपीटी टीका जो है वो लगाया जाता है डिप्थीरिया रोग के लिए। कोशिका का ऊर्जा ग्रह किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा ग्रह कहते हैं, ऐसा बताया गया है। देख लीजिए, संतृप्त विलयन से एक प्रश्न था, प्रश्न सही एग्जैक्ट नहीं पता चल पाया है, लेकिन संतृप्त विलयन का जो है वो परिभाषा क्या होती है वो हम आपको बता देते हैं, क्योंकि लाइन बाय लाइन करके ऑप्शन बाय ऑप्शन दिया था कि पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है। चलिए बता देते हैं। तो संतृप्त विलयन किसी निश्चित तापमान पर उतना ही पदार्थ घुल सकता है जितनी की विलयन की क्षमता होती है। दूसरे शब्दों में दिए गए निश्चित तापमान पर यदि विलायक में विलेय पदार्थ नहीं घुलता है तो उसे संतृप्त विलयन हम कहते हैं, ठीक है। अब इसमें से ही कुछ टॉपिक बाय टॉपिक बना दिए थे, पॉइंट बना दिए थे और फिर उसमें से ऑप्शन दिया था पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है, ऐसा करके, ठीक है। सतपुड़ा की रानी किसे कहते हैं? आज पचमढ़ी पूरी तरह से छाया हुआ है आज की शिफ्ट में, तो सतपुड़ा की रानी पचमढ़ी को कहा जाता है। चलिए कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए तो मध्य प्रदेश का स्वर्ग भी पचमढ़ी को ही कहा जाता है। कहाँ पर स्थित है? तो होशंगाबाद में ये स्थित है। आइए कुछ जानकारी देखते हैं। तो समुद्र तल से एक हज़ार उनहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है ये। सतपुड़ा श्रेणियों के बीच स्थित होने के कारण अपने सुंदर स्थलों के कारण इसे सतपुड़ा की रानी भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है समझ गए? क्योंकि बहुत ज़्यादा सुंदरता यहाँ पर देखी जाती है, सतपुड़ा में ये स्थित है, ठीक है, इसलिए इसे सतपुड़ा की राज जो है रानी कहते हैं। पचमढ़ी क्यों कहते हैं? तो पांच गुफाएं स्थित होने की वजह से इसे पचमढ़ी कहते हैं, ठीक है। पचमढ़ी में पांच प्राचीन गुफाएं हैं, इसलिए इसका नाम पचमढ़ी पड़ा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो आज जो है पर्यावरण दिवस पूछा गया है, दिवस के प्रश्न डेली पूछे जा रहे हैं। आज पर्यावरण दिवस पूछा गया है, तो पर्यावरण दिवस के बारे में पूरी आपको जानकारी दे देंगे और इसका जो है थीम क्या रही है वो भी आप आपको बता देंगे, ठीक है। तो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, सबको पता है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो विश्व पर्यावरण दिवस को हर साल नए थीम के साथ मनाया जाता है। इस बार विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की थीम है ओनली वन अर्थ, यानी जिसका अर्थ है मतलब केवल एक पृथ्वी। और यही सेम टू सेम प्रश्न और यही बिल्कुल डिस्क्रिप्शन हमने इससे पहले आपको परसों वाली शिफ्ट में साथ कराया था, सेम टू सेम यही हमने कराया था और आज देखिए सेम टू सेम यही प्रश्न आ गया है। अब इसकी थीम आपसे आगे पूछी जाएगी, तो ओनली वन अर्थ जो है वो इसकी थीम है। अब ये देखिए थीम महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि जो पहली बार मनाया गया था ना पर्यावरण दिवस, साल 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन का नारा भी यही था, केवल एक पृथ्वी, ठीक है। और वही दोबारा रिपीट होकर के आया है 2022 में, इसलिए इसकी थीम महत्वपूर्ण है। थीम याद कर लीजिएगा, ओनली वन अर्थ इसकी थीम है, ये आगे आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। पहली बार कब मनाया गया? तो 5 जून 1973 से इसको मनाया जाना शुरू किया गया था। 1972 में इसकी स्थापना की गई थी, शुरुआत करने की बात कही गई थी, ठीक है। चलिए, महात्मा गांधी पहली बार जेल कब गए थे? तो देखिए 10 अप्रैल 1919 को जब वो भारत में, भारत की बात करते हैं तो 10 अप्रैल 1919 को गए थे। अगर अमेरिका की बात करते हैं तो 10 जनवरी 1908 को अमेरिका में गए थे। अब दोनों आपको हमने बता दिया, जो आपके एग्जाम में पूछा गया होगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी आपको बताते हैं। देखिए इतिहासकारों के मुताबिक दमनकारी रोलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह करने पर गांधी जी को 10 अप्रैल 1919 को पलवल रेलवे स्टेशन पर ब्रिटिश पुलिस ने गिरफ्तार किया था। राजनीतिक रूप से यह गांधी जी की पहली गिरफ्तारी थी, ठीक है। तो ये आपको हमने इनका हिस्ट्री भी बता दी कि कब और कहां पर यह गिरफ्तार किया गया था। इतनी मेहनत आपके लिए हम बात कर रहे हैं तो ये आपका फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ अन्य फैक्ट बता दें तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ था पूछा जाता है। 1932 में गांधी इरविन समझौता हुआ था। बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने एकमात्र अधिवेशन 1924 का बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी जी ने की थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हे राम नारा किसका है? तो ये महात्मा गांधी जी का नारा है। राष्ट्रपिता भी महात्मा गांधी जी को ही कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व की खोज किसने की थी? आज ये खोज भी पूछी गई है पचमढ़ी की। तो जेम्स फोसित नाम के वैज्ञानिक ने पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व की खोज की थी। कुछ जानकारी देख, देखते हैं तो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व एक गैर गैर उपयोग संरक्षण क्षेत्र है। यह मध्य प्रदेश के सतपुड़ा रेंज में स्थित है। इस संरक्षण क्षेत्र को 1999 में भारत सरकार द्वारा बनाया गया था। यूनेस्को ने 2009 में इसे बायोस्फीयर रिजर्व नामित किया। अब पूछा जा सकता है कि भारत ने कब बनाया था? तो भारत ने 1999 में बनाया था। यूनेस्को ने कब माना? तो यूनेस्को ने 2009 में इसको जो है बायोस्फीयर रिजर्व माना। दोनों डेट आपको याद रखनी है, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है आगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व को किस राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है? जो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है वो किस उद्यान के अंतर्गत आता है, ये भी प्रश्न पूछा गया था। तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है जो आपका पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। तो चलिए कुछ जानकारी देख लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित एक सतपुड़ा पर्वतमाला क्षेत्र में जैव विविधता से समृद्ध वन क्षेत्र है। कल यह प्रश्न पूछा गया था कि सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो नर्मदा नदी है उसके किस छोर पर है, तो दक्षिणी छोर पर है, याद रखिएगा, ठीक है। जो अनेकों लुप्त प्राय प्रजातियों का रहवास है। इस विशेषता को ध्यान में रखते हुए सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को मध्य प्रदेश का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व नामित किया गया, जो कि 1999 में घोषित किया गया था, ठीक है। तो पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? सतपुड़ा बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो देखिए ये भी आपका धूपगढ़ हो जाएगी, पचमढ़ी श्रेणी से ही है, तो धूपगढ़ सबसे ऊंची चोटी है। कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी जो है धूपगढ़ आपकी 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है, जो महादेव पर्वत में स्थित है। अब बात कर लेते हैं आपसे, अगर सतपुड़ा पूछ लिया है तो विंध्याचल भी पूछेगा। तो विंध्याचल की सबसे ऊंची चोटी की बात करते हैं तो अमरकंटक जो है वो विंध्याचल की सबसे ऊंची चोटी है। तो अमरकंटक विंध्याचल पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची जगह है। इस चोटी की कुल ऊंचाई समुद्र तल से 3438 मीटर है, ये आपको याद रखना है। विंध्याचल पूछेगा आगे, ये कंफर्म है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैमूर पहाड़ियां मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? तो जबलपुर में स्थित है कैमूर की कैमूर की जो पहाड़ियां हैं, और जबलपुर के कलंगी नामक स्थान पर जो है कैमूर की पहाड़ियां पाई जाती हैं। सफेद संगमरमर पूछेगा तो वो भी आपका जबलपुर में ही पाया जाता है, ठीक है। दुग्ध धारा कहाँ पर है? वो भी आपका जबलपुर में है, क्योंकि नर्मदा नदी जब नीचे गिरती है तो सफेद संगमरमर से सी ए ओ से क्रिया जब जल करता है तो वहां पर सफेद सफेद पूरा हो जाता है, इसलिए जो है उसे दुग्ध धारा, दूध की तरह धारा कहते हैं, ठीक है। कहाँ पर है? जबलपुर में है। हाइग्रोमीटर की खोज किसने की थी? तो लियोनार्डो दा विंची ने हाइग्रोमीटर की खोज की थी। कुछ जानकारी देखते हैं कब की थी इन्होंने। तो 1480 में लियोनार्डो दा विंची द्वारा एक अपरिष्कृत हाइड्रोमीटर का आविष्कार किया गया था, ठीक है। ये करता क्या है? तो वायुमंडल की आर्द्रता को मापने का काम हाइड्रोमीटर करता है, ठीक है, मतलब हाइग्रोमीटर करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हाइड्रोमीटर भी आपसे पूछा जाएगा तो हाइड्रोमीटर क्या है? तो हाइड्रोमीटर वह यंत्र है जिससे बिना किसी गणना के द्रव्यों के घनत्व पढ़े जा सकते हैं, ठीक है। तो घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर और आपका द्रव्यों को आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर। लैक्टोमीटर भी पूछा जाएगा तो लैक्टोमीटर से क्या होता है? तो लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता मापी जाती है। तीनों हमने आपको करा दिए, ठीक है। अब तो कम से कम लाइक कर दीजिए वीडियो को, लाइक करके चैनल को सामने सब्सक्राइब कर लेंगे। अगर रेड कलर का बटन दिख रहा होगा उसको दबा करके जो है ब्लू कर दीजिए। सामने आपके सामने बेल आइकन होगा उसको दबा लीजिए, क्योंकि डेली हम सबसे पहले सबसे ज़्यादा प्रश्नों के साथ में एक्स्ट्रा जानकारी के साथ में आपके लिए डेली एनालिसिस लेकर के आते हैं। अभी हम पटवारी का लेकर के आ रहे हैं, इसके बाद आपका जैसे ही वनरक्षक का आएगा वनरक्षक का लेकर के आएंगे, फिर MP पुलिस mpsi का लेकर के आएंगे, ठीक है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। चलिए, नवीन स्वास्थ्य सर्वे रिपोर्ट के अनुसार नवजात शिशु मृत्यु दर वर्तमान में कितनी है भारत की? आइए देखते हैं, तो 28 है वर्तमान में, ठीक है। चलिए पहले पूरी आपको जानकारी देते हैं। देखिए तो शिशु मृत्यु दर जिसे IMR कहते हैं, जो 2014 में प्रति 1000 जीवित जन्म पर उनतालीस थी, 2014 में उनतालीस थी, 2022 में ये घट करके 28 हो गई है, ठीक है। सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। बहुत बुरी खबर है मध्य प्रदेश के लिए कि सबसे ज़्यादा जो शिशु की मृत्यु होती है वो मध्य प्रदेश में होती है। कितनी है? 48 है। मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में भी मुरैना जिले में सर्वाधिक मृत्यु दर जो है शिशुओं की पाई जाती है, ठीक है। चलिए उससे पहले एक और बात बता दें कि प्रबंधन का हम वीडियो लेकर के आने वाले हैं। 15 मार्च से अब तक जितने भी प्रबंधन के प्रश्न पूछे गए हैं केस स्टडी के साथ में, केस स्टडी के प्रश्न बहुत ज़्यादा आ रहे हैं समझकर करने वाले, तो वो वीडियो भी हम लेकर के आने वाले हैं। 15 मिनट का वीडियो होगा, तो उसको पाने के लिए आपको एक ही काम करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके आपको नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना है, ठीक है। चलिए, तंत्रिका तंत्र की कौन सी सेल सबसे ज़्यादा एक्टिव होती है? तो वो आपकी न्यूरॉन होती है, ठीक है। अब न्यूरॉन से और कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं तो देख लीजिए। तो न्यूरॉन या तंत्रिका तंत्र कोशिका तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। कई बार पूछा गया कि तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक या फिर कार्यात्मक इकाई कौन है, तो वो आपकी न्यूरॉन है, याद रखिएगा, ठीक है। इसकी खोज किसने की थी? तो अठारह सौ इक्यानवे में विलियम वॉन वोल्डेयर ने न्यूरॉन की खोज की थी, ये भी आपको याद रखना है। फॉर्मिक एसिड किसमें पाया जाता है? तो लाल चींटियों के डंक में फॉर्मिक एसिड पाया जाता है, लगभग सबको ही पता है, ठीक है। देखिए तो और कहाँ कहाँ पर पाया जाता है वो भी देख लेते हैं। तो फॉर्मिक अम्ल एक कार्बनिक यौगिक है, यह लाल चींटियों, जुआ, शहद वाली मक्खियों, बिच्छू आदि में पाया जाता है, ठीक है। इसे ही हम मैथोनोइक अम्ल भी कहते हैं, यह भी आपको याद रखना है। कहीं आपसे पूछ ले भाई चींटियों के डंक में कौन सा अम्ल होता है और वहाँ पर फॉर्मिक एसिड नहीं दिया है, मैथोनोइक एसिड दिया है, तो मैथोनोइक एसिड भी आप आंसर लगा करके आएंगे, छोड़ करके नहीं आएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एलपीजी में गंध को पहचानने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो सही आंसर है इथाइल मरकैप्टम को मिलाया जाता है एलपीजी में, एलपीजी की गंध को पहचानने के लिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं कुछ जानकारी। तो इथाइल मरकैप्टम यह एक सल्फर कंपाउंड होता है जो LPG mixture of butane and propane में मिलाया जाता है। इसकी विशिष्ट गंध गैस लीकेज के बारे में बताती है, ठीक है। तो गैस लीकेज की हमको कैसे पता चलता है? जब इथाइल मरकैप्टम उसमें मिला दिया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिरकॉन मिसाइल, एक मिसाइल के बारे में पूछा गया था, तो कंफर्म नहीं बता पाए कि कौन सी मिसाइल थी, लेकिन ये बताया गया था कि रूस की कोई मिसाइल जो बहुत फेमस है, तो रूस की एक ही मिसाइल बहुत ज़्यादा फेमस है, वो है आपकी जिरकॉन मिसाइल। तो जिरकॉन मिसाइल किस देश की है? रूस की है जिरकॉन मिसाइल। इसका भी यूक्रेन युद्ध में बहुत ज़्यादा यूज हुआ था, इसलिए हो सकता है ये प्रश्न पूछा गया हो, कन्फर्म नहीं है, ठीक है। तो रूस का सबसे ताकतवर मिसाइल है जिरकॉन। चलिए, इनमें से बेलों का लक्षण क्या होता है? जो बेलें होती हैं वो उन बेलों का लक्षण क्या होता है? तो ये परजीवी होती है पहली बात, और ये पेड़ पर चढ़ जाती हैं। ऑप्शन में दिया हुआ था कि इन, इनमें पत्तियां नहीं होती हैं, ठीक है, ये ज़मीन के अंदर होती हैं और मतलब ये लाल रंग की होती हैं, ऐसा कुछ दिया होता है, और ये पेड़ों पर चढ़ जाती हैं। तो बेलों का लक्षण कौन सा होता है? तो बेलें जो होती हैं वो पेड़ों पर जो है पेड़ों पर चढ़ जाती हैं, ठीक है। और ये कैसी होती है? तो ये परजीवी होती हैं, ये भी आपको याद रखना है, आगे आपसे पूछा जा सकता है। न्यूलैंड ने कितने तत्वों को वर्गीकृत किया था? तो न्यूलैंड ने छप्पन तत्वों को वर्गीकृत किया था। देख लीजिए, तो न्यूलैंड ने उस समय ज्ञात छप्पन तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया था, ठीक है। उन्होंने सबसे हल्के तत्व यानी हाइड्रोजन से शुरू किया था और थोरियम के साथ समाप्त किया था। ये प्रश्न कई बार बना है कि किससे शुरू किया किससे समाप्त किया, तो हाइड्रोजन से शुरू किया, थोरियम पर समाप्त किया। छप्पन तत्वों की उन्होंने जो है इसको छप्पन तत्वों को लगाया था, ठीक है। आपको पढ़ा भी होगा न्यूलैंड का अष्टक नियम, ठीक है ना। गुरुत्वाकर्षण नियम के आधार पर कैपिटल जी का मान कितना होता है? तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो है वो जी का मान होता है, ठीक है। गुरुत्व वह आकर्षण बल है जिससे पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है। इस बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे गुरुत्वीय जनित जनित त्वरण यानी कि जी कहते हैं, जिसका मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? सही आंसर है लॉर्ड कैनिंग। बहुत सारे लोग गलत करके आए हैं, लॉर्ड डलहौजी लगा करके आए हैं। आज हम आपका ही कंफ्यूजन दूर कर देंगे, दोनों का टाइम पीरियड बता देंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो चलिए लॉर्ड कैनिंग की बात कर लेते हैं। तो लॉर्ड कैनिंग 28 फरवरी अठारह सौ छप्पन से 21 मार्च अठारह सौ बासठ के बीच भारत के गवर्नर जनरल थे। अब आप समझ गए होंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है। चलिए अब अगर बात करते हैं कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो विलियम बेंटिंक। अब ये प्रश्न आगे बन सकता है, विलियम बेंटिंक अठारह सौ तैंतीस में भारत के पहले गवर्नर जनरल बने, ठीक है। अगर हम वारेन हेस्टिंग की बात करते हैं तो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग से ये सारे प्रश्न बनेंगे आगे, क्योंकि गवर्नर जनरल से अब प्रश्न बनने शुरू हो गए, ठीक है। बाकी आखिरी बात करते हैं, आखिरी गवर्नर जनरल और वायसराय कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो भारत के आखिरी वायसराय और गवर्नर जनरल भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए लॉर्ड डलहौजी की बता दें तो कंफ्यूजन दूर हो जाए। लॉर्ड डलहौजी देखिए, तो लॉर्ड डलहौजी भारत के गवर्नर जनरल रहे कब से? अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक, ठीक है। इन्होंने जो है ये हड़प नीति चालू की थी, जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन क्रांति हुई थी। बहुत सारे लोग जो है यही सोच करके लॉर्ड डलहौजी लगा देते हैं, लगभग नाइन्टी प्रश्न जो है प्रतिशत लोगों ने यही आंसर लगाया, लेकिन ये गलत है, लॉर्ड कैनिंग आंसर है, ठीक है। बाकी बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन क्रांति से और कौन सा प्रश्न बनेगा, तो सतारा पहला ऐसा राज्य है जहां पर हड़प नीति में जो है डलहौजी ने इसको कबर मतलब सबसे पहले छीना था सतारा को, और वीर सावरकर ने इसको प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को, ठीक है। बाकी अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बारे में आप बहुत सारा सब कुछ जानते हैं, झांसी की रानी लड़ी थी, ये सब बताने का समय नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इंदौर में है मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का मुख्यालय। अब पूरी जानकारी आपको इस प्रश्न के बारे में दे दें, देख लीजिए। तो मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ जिसका मुख्यालय इंदौर में है, बोर्ड का गठन किया गया था 1941 में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन के रूप में। 1941 में इसका गठन किया गया था होलकर क्रिकेट एसोसिएशन के रूप में, इंदौर में इसका मुख्यालय, ठीक है। वर्तमान अध्यक्ष की बात करते हैं तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी जो हैं वो वर्तमान में एमपीसीए के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अब कुछ और एकेडमी हम बता दे रहे हैं जो आपके एसोसिएशन है जहां से प्रश्न बन सकते हैं, तो देख लीजिए। सबसे पहले खेलकूद एवं युवक कल्याण विभाग की स्थापना कब हुई थी? 1975 में, ठीक है। पारसी क्रिकेट क्लब बहुत बार पूछा गया, तो देख लीजिए पारसी क्रिकेट क्लब 1890 में बना था। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन 1946 में बनी थी। मध्य प्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी थी, सत्तावन में बनी थी, ठीक है। ये सारे आपको डेट याद कर लेने क्योंकि डेट पूछी जाएंगी अब आगे। अब एकेडमी वगैरह से प्रश्न आने शुरू हो गए, ठीक है। आनंद अवस्थी का संबंध किस क्षेत्र से है? व्यक्तित्व वाला आज का प्रश्न है, तो ये शिक्षा क्षेत्र से संबंधित है आनंद अवस्थी। क्यों चर्चा में है, क्यों ये प्रश्न बना है, आइए देख लेते हैं। तो बाराबंकी में दरियाबाद क्षेत्र के शिक्षक आशुतोष आनंद अवस्थी को शिक्षा क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट कामों के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इसलिए यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है आनंद अवस्थी का, ठीक है। चलिए सारे एग्जाम एलसी जरूर देखा कीजिए क्योंकि सेम टू सेम प्रश्न यहाँ पर रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। देखिए मगध महाजनपद की राजधानी क्या थी, और ये जनपद वाली महाजनपद वाली तो हमने एक वीडियो बनाई है मात्र आठ मिनट की, और ट्रिक से सारी महाजनपद के बारे में पूरी जानकारी और महाजनपद की राजधानी क्या थी, शासक कौन था, ये सब बता चुके हैं। एक बार प्लेलिस्ट में विजिट कीजिएगा पटवारी वाली में, आपको सब देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो राजगृह में जो है मगध महाजनपद की राजधानी थी। कैसे याद करवाया था हमने, हमने आपसे कहा था कि मगध को मग मान लीजिए, ठीक है, और राजगृह को मतलब कि राज में एक जो है व्यक्ति रहता है, एक बेटा रहता है, उसने जो है मग को गिरा दिया तो ग्रह में पानी फैल गया, ऐसे करके हमने पूरी ट्रिक से आपको सारे जो है महाजनपद याद करा दिए हैं, ठीक है। वो वीडियो एक बार जरूर देख लीजिएगा। बाकी और देख लेते हैं तो अंग की राजधानी क्या थी, चंपा थी। मगध की राजगृह और पाटलिपुत्र है, काशी की वाराणसी है, वत्स की कौशाम्बी है, वज्जी की वैशाली विदेह मिथिला है, कौशल की श्रावस्ती है, अवंती की उज्जैनी माहिष्मती है, मल्ल की कुशावती है। ये सारी चीज़ें आपको हम याद करा चुके हैं। मल्ल वाली याद कराई थी हमने कि मल्ल लोग क्या होते हैं, जो पहलवान होते हैं वो मल्ल होते हैं, और मल्ल क्या करते हैं, कुश्ती लड़ते हैं। तो मल्ल कुशावती थोड़ा सा ऐसे करके कोरिलेट करके हमने आपको सारे याद करा दिए हैं। और एक प्रश्न डेली आ रहा है, आप एक बार जरूर देख लीजिएगा उस वीडियो को, ठीक है। चलिए आज बहुत टफ प्रश्न बना था कि जॉर्ज कैसल की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है। भाई कौन नापने बैठा है, लेकिन अब प्रश्न पूछा तो पूछा भी आप हमने, ठीक है। तो चार सौ चौरासी मीटर इसकी ऊंचाई है। चलिए हम तो भाई ढूंढ करके ले आएंगे आपके लिए आंसर, कहीं से भी लेकर के आए आंसर आपके लिए जरूर मिलेगा सबसे पहले, ठीक है। तो माधव नेशनल पार्क के अंदर अपने उच्चतम बिंदु पर समुद्र तल से चार सौ चौरासी मीटर की ऊंचाई पर लगभग पंद्रह सौ संतानवे फीट की ऊंचाई पर यह उत्तम जॉर्ज कैसल खड़ा हुआ है। यह यह महल 1911 में ग्वालियर के तत्कालीन सिंधिया शासक द्वारा इंग्लैंड के किंग जॉर्ज पंचम के एक रात के ठहराव के लिए बनाया गया था। पूरा हिस्ट्री बता दे रहे हैं और इससे प्रश्न पूछेगा क्योंकि देखिए व्यापम एक टॉपिक पकड़ रहा है उससे लगातार प्रश्न पूछ रहा है, तो ये आप टॉपिक कवर करके जाएंगे, ठीक है।
जो बाघों के शिकार के लिए जंगल की यात्रा करने यहाँ पर आए थे, उनके लिए ये महल 1911 में बनाया गया था। ये सब आप देख लीजिए, ठीक है। अब वीडियो को लाइक कर दीजिए, इतना मेहनत आपके लिए करते हैं, लाइक करने में आपका क्या जा रहा है, एक लाइक बटन दबा दीजिए और अगर सामने वाला सब्सक्राइब बटन रेड दिखाई दे रहा हो तो उसको दबा करके जो है ब्लैक कर दीजिए, ठीक है। चलिए, 1813 में ब्रिटिश संसद में कौन सी रिपोर्ट पारित हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट जो है 1813 में पारित हुआ था। कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी अधिनियम 1813, जिसे तिरपन जीओ थ्री सी एक सौ पचपन, ये नंबर भी याद रखिए, हो सकता है नंबर भी पूछा जाए, ठीक है, जिसे चार्टर अधिनियम अठारह सौ अठारह सौ तेरह के रूप में जाना जाता है। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा यहाँ पर जो है इंग्लैंड में पारित हुआ था। यूनाइटेड किंगडम की संसद का एक अधिनियम था जो पारित हुआ था, उसके बाद में जो है 1813 का चार्टर एक्ट बन करके भारत में आ गया था, ठीक है। 2022 तक भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक कौन है, प्रश्न पूछा गया है। सही आंसर है डॉक्टर एस राजू जो हैं वो भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के वर्तमान में जो है महानिदेशक हैं, 2022 वाला पूछा गया, ठीक है। तो देखिए, एस राजू ने 1 अप्रैल 2022 को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया। इसका मुख्यालय कहाँ पर, तो देहरादून में जीएसआई का मुख्यालय है, याद रखिएगा, मुख्यालय आगे पूछा जा सकता है। इसकी स्थापना पूछी जाएगी तो 4 मार्च अठारह सौ इक्यावन को जीएसआई की स्थापना की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन से निमाड़ के कवि हैं? निमाड़ के कवि के बारे में पूछा गया था। सही आंसर था संत सिंगा जी जो है वो निमाड़ी कवि हैं। तो सिंगा जी की बात कर लेते हैं। सिंगा जी मेला आपसे अब जरूर पूछा जाएगा क्योंकि सिंगा जी या फिर निमाड़ से संबंधित प्रश्न आ रहा है तो ये मेला तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है। तो सिंगा जी मेला पिपलिया सिंगा जी खंडवा में जो है मनाया जाता है, जिला खंडवा मध्य प्रदेश में जो है संत सिंगा जी का मेला मनाया जाता है, ठीक है। और एक और बात बता दें, करंट अफेयर आगे के एग्जाम के लिए MP पुलिस एमपीएसआई के लिए मुरैना की गजक को जो है जीआई टैग मिल गया है, नोट कर लीजिए कहीं, ये प्रश्न आपका एमपी पुलिस एमपीएसआई के लिए और वनरक्षक के लिए महत्वपूर्ण है, बिल्कुल कहीं ना कहीं आपको दिखाई देगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फीफा वर्ल्ड कप और रीवा का कोई आम है उसको भी जीआई टैग मिला है, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप का विजेता कौन रहा है? तो अर्जेंटीना जो है वो फीफा वर्ल्ड कप का विजेता रहा है। मुरैना वाले जितने भी वो लाइक करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि उन्होंने ये गजक खाई है कि नहीं खाई है, ठीक है ना। चलिए, फीफा वर्ल्ड कप का विजेता कौन है? तो अर्जेंटीना जो है वो फीफा वर्ल्ड कप का विजेता रहा है। देख लीजिए कुछ जानकारी इस फीफा वर्ल्ड कप के बारे में। तो चौंसठ खेलों में एक सौ बहत्तर गोल के साथ अर्जेंटीना ने फ्रांस पर पेनल्टी शूट आउट के साथ में जो है जीत दर्ज कर ली और तीसरी बार ये ट्रॉफी अर्जेंटीना ने जीती है, ठीक है। चलिए, 2022 का फीफा वर्ल्ड कप 24 नवंबर से कतर में आयोजित किया गया था, दोहा की राजधानी कतर में, ठीक है। चलिए गोल्डन बूट अवार्ड की बात कर लेते हैं। प्रश्न बनेगा गोल्डन बूट किसे मिला है? तो फ्रांस के किलियन एम्बापे को गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया है। यह अवार्ड टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है, ठीक है। बाकी कप्तान की बात करते हैं तो लियोनेल मेसी जो है वो अर्जेंटीना के कप्तान थे। तीसरी बार अर्जेंटीना ये जो है कप जीता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, पंचायती राज का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 40 में पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया है। सेम टू सेम प्रश्न, यही प्रश्न हमने, ऐसा ही प्रश्न जो है 18 या 19 मार्च के एग्जाम में आपको हमने पूरा बताया था, वही प्रश्न सेम यहाँ पर पूछ लिया गया है, ठीक है। तो एक बार 15 मार्च से अब तक के जितने भी हमने एग्जाम एनालिसिस कराए हैं, बेशक टू एक्स स्पीड में कर करके जरूर देख लीजिए। भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद 40 में यह निर्देश है कि राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करेगा और उस, उनको ऐसी शक्तियां और प्राधिकार प्रदान किया करेगा जो उन्हें स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने के लिए आवश्यक हों। और ये सारी जानकारी हमने पूरा आर्टिकल वाला ही पूरा पढ़ाया था, 243 जो आर्टिकल वाला मतलब ग्राम पंचायत के कार्य क्या क्या हैं, इससे संबंधित एक प्रश्न आया था, तो हमने पूरी डिटेल में जानकारी वहाँ पर दे दी थी, एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। मटकी नृत्य पूछा गया था, मटकी नृत्य मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? तो मालवा का जो है लोक नृत्य है मटकी। आइए कुछ जानकारी देखते हैं। तो मटकी नृत्य मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में खानाबदोश जनजातियों द्वारा विकसित किया गया है। यह एक छोटे घड़े का उपयोग करके प्रदर्शन किया जाता है, जो मध्य भारत का एक लोकप्रिय नृत्य है, जिसे मटकी नृत्य के रूप में जाना जाता है और यह मालवा के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा विस्तृत है। मालवा का यह लोक नृत्य है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए राजनाथ सिंह जी द्वारा मध्य प्रदेश में कौन सी नई योजना का उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है? तो भू अधिकार अभियान का शुरुआत किया गया है जो है राजनाथ सिंह जी द्वारा। देखिए सिंगरौली से इसका शुरुआत किया गया, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी द्वारा इसका जो है शुरुआत किया गया, जो है आपका भू अधिकार अभियान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बना था कि राजमाता विजयराजे सिंधिया हवाई पट्टी, जिसे सिंधिया टर्मिनल भी कहते हैं, कहाँ पर स्थित है? या फिर इससे ऐसा प्रश्न बना था कि यहाँ पर एक नया टर्मिनल बनाया गया है, किसने बनाया था? तो पूरी जानकारी ये हम आपको देते हैं। तो ये जो टर्मिनल है वो ग्वालियर में स्थित है, ठीक है। कुछ जानकारी आपको देते हैं टर्मिनल के बारे में। तो राजा राजमाता विजयराजे सिंधिया विमान क्षेत्र या ग्वालियर हवाई अड्डा ग्वालियर में महाराजपुर वायुसेना बेस स्थित एक सैन्य हवाई अड्डा है, जो नागरिक उड़ानों के लिए भी काम में आता है, ठीक है। बेसिकली ये सैन्य हवाई अड्डा है। एक बार यही प्रश्न बना था कि मध्य प्रदेश में सैन्य हवाई अड्डा कहाँ पर है, तो वो आपका ग्वालियर वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर करंट की बात करते हैं तो हाल ही में अमित शाह जी ने इसमें नए जो है टर्मिनल का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो इसलिए ये जो प्रश्न है आपके एग्जाम में बना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इंदिरा गांधी इंदिरा प्रियदर्शनी उद्यान का नाम कब बदला गया था? तो 2002 में इसका नाम बदला गया था। सर पहले इसका नाम क्या था, आइए देख लेते हैं। तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान इसका पहले नाम हुआ करता था। तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान जिसका नाम 2002 में इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया, को उन्नीस सौ तिरासी में बनाया गया था। कब बनाया था? उन्नीस सौ तिरासी में बनाया था। अभ्यारण्य को काट करके बनाया गया था। टाइगर रिजर्व श्रृंखला में उन्नीसवां है, उन्नीसवां टाइगर रिजर्व था। नवंबर उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट टाइगर योजना के तहत इसका गठन किया गया था। देख लीजिए प्रोजेक्ट टाइगर में कब आया? उन्नीस सौ बानवे में। कब बनाया गया? उन्नीस सौ तिरासी में। कौन से क्रम का जो है वो, वो था आपका उद्यान था? तो उन्नीसवां उद्यान था। ये सारी जानकारी आपको याद रखनी, ठीक है। यहाँ से प्रश्न बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब साइंस की बात करते हैं। तंत्रिका तंत्र कोशिका के निर्माण में कौन सा विटामिन सहयोग करता है? सही आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व, ये सहयोग करता है। कुछ जानकारी देखते हैं। विटामिन बी बारह को साइनाकोबालामिन भी कहते हैं। अब विटामिन के नाम भी पूछे जा रहे हैं तो ये आप पढ़ करके जाएंगे, ठीक है। ये माइलिन के आसपास की तंत्रिका कोशिकाओं, मानसिक क्षमता, लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण और ऊर्जा पैदा करने के लिए कुछ फैटी एसिड और अमीनो एसिड के टूटने का उत्पादन और रखरखाव करने में मदद करता है। यही प्रश्न बना था कि मदद कौन करता है, तो बी बारह मदद करता है, ठीक है। इसमें कोबाल्ट जो है धातु पाई जाती है। ये भी प्रश्न बना है कि कौन से विटामिन में धातु पाई जाती है, तो वो बी बारह है जिसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है। बाकी विटामिन डी सूर्य की रोशनी में पाया जाता है, ये सारे प्रश्न बन चुके हैं। विटामिन ए से कौन सा रोग होता है, ये प्रश्न बन चुका है, तो विटामिन आप पढ़ करके जाएंगे, ठीक है। दूध के फटने के लिए कौन सा अम्ल जिम्मेदार है, तो लैक्टिक एसिड जो होता है वो दूध से फट, दूध के फटने के लिए जिम्मेदार है। एक आपको ट्रिक बता दें, जहां पर भी लैक्ट शब्द आए तो समझ लेना कि वो प्रश्न दूध से ही संबंधित है, ठीक है। तो एसिड के ऑप्शन में कोई भी ऑप्शन दिया रहा हो, अगर दूध फटने से संबंधित है या फिर दूध से संबंधित कोई प्रश्न है तो लैक्टिक एसिड उसका आंसर होगा, या लैक्ट से बना हुआ शब्द उसका आंसर होगा। जैसे कि दूध की शुद्धता किसमें मापते हैं? तो लैक्टोमीटर में मापते हैं। लैक्ट शब्द आ रहा है तो ऐसे आप थोड़ा सा कोरिलेट कर सकते हैं। चलिए, लैक्टिक एसिड एक कार्बोक्सिलिक अम्ल है जिसका अणुसूत्र होता है, क्या होता है देखिए C three S six O three, ये इसका अणुसूत्र होता है, ठीक है। बाकी अगर हम बात करें तो थकान के समय मांसपेशियों में कौन सा अम्ल जम जाता है, ये प्रश्न बनेगा, तो ये लैक्टिक एसिड ही है जो थकान के समय मानव मानव की मांसपेशियों में जम जाता है। पीलिया रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो लीवर जो है वो पीलिया रोग में जो है प्रभावित होता है। देख लीजिए कुछ जानकारी, पीलिया सीधे लीवर को प्रभावित करता है। रक्त में पित्त की मात्रा बढ़ने से आंखों के सफेद भाग और त्वचा में पीलापन आ जाता है, नाखून भी आपके पीले नजर आने लगते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वेग के सूत्र के आधार पर एक जो है न्यूमेरिकल बना था, तो वेग का सूत्र आपको बता दें तो इसका होता है वेग बराबर दूरी बटे चाल। आज का पहला प्रश्न था, मकबूल फिदा हुसैन किस क्षेत्र से संबंधित है? प्रश्न का सही आंसर है मकबूल फिदा हुसैन जो है वो चित्रकारी से संबंधित है, काफी फे, जो फेमस आर्टिस्ट है। देखिए इनके बारे में कुछ अतिरिक्त फैक्ट जान लेते हैं, आपके आगे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो पंढरपुर बम्बई प्रांत जो वर्तमान महाराष्ट्र में है, एक सुलेमानी बोहरा परिवार में इनका जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी पूछा जा सकता है, तो इनकी मृत्यु यूनाइटेड किंगडम में हुई थी, ठीक है। पूछा जा सकता है किस आर्टिस्ट की मृत्यु जो है भारत के बाहर हुई थी, तो वो जो है फेमस आपके मकबूल फिदा हुसैन ही है, ठीक है। मकबूल फिदा हुसैन विवादित हिंदू देवी देवता के चित्र बनाने के लिए भी चर्चा में रहे थे, इस वजह से यह प्रश्न आपका बना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? जैसा कि आपको पता है डब्ल्यू एच ओ लगातार चर्चा में बना हुआ है, तो आज दिवस से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। तो उनमें से एक प्रश्न आया था कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, तो सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, आइए देख लेते हैं। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के स्थापना दिवस की वर्षगांठ पर हर वर्ष सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। कुछ अन्य दिवस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं, आइए देख लेते हैं। तो मानव अधिकार दिवस दस दिसंबर को मनाया जाता है, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है। ये सारे दिवस आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो सही आंसर है यूनान से जो है ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी। कुछ अतिरिक्त फैक्ट देख लेते हैं। तो देखिए प्राचीन काल में ये ग्रीस यानी यूनान की राजधानी एथेंस में अठारह सौ छियानवे से जो है इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। इसको ओलंपिक ही क्यों क्यों कहते हैं? तो ओलंपिया पर्वत पर खेले जाने के कारण इसका नाम ओलंपिक पड़ गया था। ओलंपिक में राज्यों और शहरों के खिलाड़ी इसमें भाग लेते हैं, ठीक है। ओलंपिक ध्वज से प्रश्न आता है कि ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं, तो ओलंपिक ध्वज में कुल पांच गोले होते हैं जो कि पांच महाद्वीपों को दर्शाते हैं, ठीक है। बाकी आपको बता दें कंप्यूटर के लिए हमने एक पीडीएफ तैयार कर ली है, अब आज उसकी फाइनल कंप्लीट हो गई है। कल सुबह नौ बजे आपको वो पीडीएफ वीडियो के रूप में मिल जाएगी। पंद्रह मिनट में पंद्रह मार्च से लेकर के अब तक जितने भी प्रश्न कंप्यूटर में आए हैं उन सभी प्रश्नों का हम पंद्रह मिनट में पूरा कंपाइल कर दिया, पंद्रह मिनट पूरी वीडियो में आपको समझा देंगे, याद करा देंगे, ठीक है। तो अगर उस वीडियो को देख लेते हैं आप, तो आप अगर आगे पटवारी का एग्जाम है तो आपके बहुत अच्छे खासे आराम से बीस बाईस नंबर बड़े आराम से आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वही प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। इसके बाद प्रबंधन की भी हम ऐसे प्रश्नों की एक कंपाइल पीडीएफ सीरीज लेकर के आएंगे, ठीक है।
चलिए, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन बेल भी दबा लेना, ठीक है। चलिए, पहला ओलंपिक जीतने वाली महिला पूछी जाती है भारत की कौन है? तो पहला ओलंपिक जो है पदक महिला के रूप में कर्णम मल्लेश्वरी ने जीता था। इन्होंने कांस्य पदक जीता था और वेट लिफ्टिंग में जीता था, ठीक है। इतनी जानकारी आपके लिए पर्याप्त है ओलंपिक से। चलिए, स्वच्छता दिवस, जैसा कि दिवस आज बहुत पूछे गए हैं, तो स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रश्न का सही आंसर है 2 अक्टूबर को गांधी जी की जयंती के अवसर पर स्वच्छता दिवस घोषित कर दिया गया है। चलिए देखते हैं कि कौन से विभाग ने घोषित किया है। तो पेयजल और स्वच्छता विभाग DDWS जल शक्ति मंत्रालय ने 2 अक्टूबर 2022 को स्वच्छ भारत दिवस SBD मनाया, ठीक है। 2022 का एक करंट का प्रश्न है, ठीक है। स्वच्छ भारत दिवस महात्मा गांधी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी के किस तरफ स्थित है, ये पूछा गया था, काफी फेमस प्रश्न है। आइए देख लेते हैं इसका आंसर और कुछ अतिरिक्त जानकारी। तो दक्षिण दिशा में स्थित है सतपुड़ा जो टाइगर रिजर्व है नर्मदा नदी के। चलिए कुछ जानकारी देखते हैं। तो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है, सतपुड़ा पर्वतमाला जैव क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। और ये जो है वो जैव विविधता क्षेत्र से समृद्ध वन क्षेत्र है जो अनेकों लुप्त प्राय प्रजातियों का रहवास है। इस विशेषता को ध्यान में रखते हुए सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को मध्य प्रदेश के प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में 1999 में घोषित किया गया, ठीक है। कुछ लोग पचमढ़ी को मानते हैं, लेकिन पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है जो कि 1999 में घोषित किया गया था। ये प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए, मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा कौन सी नदी बनाती है? तो चंबल नदी जो है वो मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा का निर्धारण करती है। मध्य प्रदेश के भौगोलिक से भौगोलिक क्षेत्रफल से भी काफ़ी सारे प्रश्न आए हैं मध्य प्रदेश भूगोल से, ठीक है, एमपी ज्योग्राफी से। तो चंबल रिवर रिवर जो है, चलिए ये और एक और बात, जो चंबल रिवर है वह आपकी दक्षिणी सीमा का भी निर्धारण यही करती है, ठीक है। तो उज्जैन और रतलाम जिलों में बहती हुई मंदसौर जिले से ये जो है दक्षिणी सीमा का भी निर्धारण करती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी नदी तीन राज्यों से होकर के बहती है? काफ़ी सारे ऑप्शन थे उसमें, नर्मदा थी और आपका ताप्ती थी और आपका ये चंबल थी। तो याद रखिएगा नर्मदा नदी जो है वो तीन राज्यों से होकर के बहती है। कौन कौन से तीन राज्य हैं? देखिए आज एमपी से काफ़ी प्रश्न आए हैं, ऐसा बताया गया है, नदियों के प्रश्न और दिवस के प्रश्न भी काफ़ी आए हैं। तो नर्मदा नदी तीन राज्यों से बहती है, कौन सी कौन कौन से राज्य हैं? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात। और ये क्या होता है, लास्ट में जाकर के अरब सागर या फिर खंभात की खाड़ी में समाहित हो जाती है। याद रखिए ये एस्चुरी का निर्माण करती है, ताप्ती के समांतर बहती है, पूर्व से पश्चिम की दिशा की ओर ये जो है बहती है, ठीक है। इतने सारे फैक्ट आपसे आगे पूछे जा सकते हैं। मेरे भाई वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करने में क्या जा रहा है आपका, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जो यूपी और राजस्थान के बॉर्डर पर स्थित है? यूपी और छत्तीसगढ़ का बॉर्डर के बारे में पूछा गया था शायद, हाँ उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर के बारे में पूछा गया था, ठीक है, राजस्थान नहीं है, ठीक है। तो सिंगरौली ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है। तो चलिए सिंगरौली जिला उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। अब अन्य देख लेते हैं क्योंकि अन्य भी आपसे पूछा जा सकता है। देखिए झाबुआ जिला राजस्थान और गुजरात दोनों राज्यों की सीमा पर स्थित है, ठीक है। बालाघाट जिला महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, यानी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और एमपी, इन तीनों के जो मेन मतलब कि बीच में कौन सा जिला स्थित है तो वो आपका बालाघाट है, ठीक है।
महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। आपसे मध्य प्रदेश भूगोल से काफ़ी सारे प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं, तो याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, भारत के बिल्कुल मध्य में कौन सा राज्य स्थित है पूछा गया था, तो हृदय प्रदेश आपका मध्य प्रदेश भारत के बिल्कुल बीच में स्थित है। इसके भूगोल के बारे में काफ़ी हमने आपको जानकारी दे दी, आइए कुछ और देख लेते हैं। तो मध्य प्रदेश भारत का एक राज्य है, इसकी राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश 1 नवंबर 2000 तक क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य था, 1 नवंबर 2000 तक। लेकिन फिर क्या हुआ, तो इस दिन अगर 1 नवंबर 2000 के बाद की बात करते हैं तो इस दिन मध्य प्रदेश राज्य से 16 जिले अलग कर छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना हुई थी, ठीक है। मध्य प्रदेश की जो सीमाएं हैं वो 5 राज्यों की सीमाओं से मिलती हैं। इसके उत्तर में उत्तर प्रदेश, भूगोल आपका हम यहीं कवर करा दे रहे हैं, ठीक है ना, इतना मेहनत आपके लिए कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना तो मेरे भाई बनता है, ठीक है। उत्तर में उत्तर प्रदेश है, पूर्व में छत्तीसगढ़ है, दक्षिण में महाराष्ट्र है, पश्चिम में गुजरात है तथा उत्तर पश्चिम में राजस्थान इसमें जो है स्थित है। अब लगे हाथ लोकसभा और राज्यसभा की सीटें भी देख लेते हैं। तो लोकसभा की 29 सीटें हैं, राज्यसभा की 11 सीटें हैं, ठीक है। चलिए, खजुराहो मंदिरों का निर्माण का टाइम पूछा गया था कि खजुराहो मंदिरों का निर्माण कब हुआ था, तो 950 से 1050 ईस्वी के बीच में जो है आपका खजुराहो मंदिरों का निर्माण हुआ था। कुछ फैक्ट देख लेते हैं खजुराहो मंदिर मंदिरों से संबंधित। तो चंदेल राजाओं ने 10वीं से 12वीं शताब्दी तक मध्य भारत में मध्य में जो है शासन किया था। कहाँ पर? जो आपका खजुराहो पर। तो खजुराहो के मंदिरों का निर्माण 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी के बीच में इन्हीं चंदेल राजाओं के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। दशावतार मंदिर वगैरह जो है वो खजुराहो के ही मंदिर के अंतर्गत आते हैं। मध्य प्रदेश जल निगम की स्थापना कब हुई थी, आइए देखते हैं। तो 6 जून 2012 को मध्य प्रदेश जल निगम की स्थापना हुई थी। कुछ फैक्ट देख लें तो देखिए, मध्य प्रदेश शासन द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में जल प्रदाय हेतु जल प्रदाय हेतु समूह जल प्रदाय योजना के क्रियान्वयन हेतु 6 जून 2012 को मध्य प्रदेश जल निगम मर्यादित की स्थापना की गई थी, 6 जून 2012। हालांकि उसमें सन ही पूछा गया था कौन से सन में, हम यहाँ पर आपको डेट भी बता दे रहे हैं, 6 जून 2012 को इसकी स्थापना की गई थी। भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है, तो राष्ट्रीय उद्यान टाइगर रिजर्व दोनों कवर कर लेंगे, 108 राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। चलिए, भारत में कुल 108 नेशनल पार्क है। इसके अलावा संरक्षित क्षेत्र नेटवर्क रिपोर्ट में 75 अन्य राष्ट्रीय उद्यानों का भी सुझाव दिया गया है, 75 और राष्ट्रीय उद्यानों को जोड़ने की बात की गई है, ठीक है। चलिए, रायमोना 108वां राष्ट्रीय उद्यान है और देहिंग पटकाई 107वां राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। 53 टाइगर रिजर्व है, टाइगर रिजर्व आगे पूछे जा सकते हैं। और जो 53वां टाइगर रिजर्व है वो रानीपुर का है, जो कि नवीनतम है, उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। तो अगर आपके नेशनल पार्क पूछ लिए हैं तो आपसे जो है टाइगर रिजर्व भी पूछे जा सकते हैं। चंबल संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं, तो श्योपुर, मुरैना, भिंड ये 3 जिले चंबल संभाग के अंतर्गत आते हैं। देख लीजिए, चंबल संभाग के अंतर्गत मध्य प्रदेश के 3 जिले की 19 तहसीलें जो हैं वो इसमें सम्मिलित हैं, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन सी नदी महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, तमिलनाडु, यानी कि मेनली ये पूछा गया था कि साउथ में कौन सी नदी बहती है, स्पेशली महाराष्ट्र से होकर के कौन सी नदी बहती है, तो गोदावरी नदी ऑप्शन में दिया हुआ था। देखिए ऑप्शन से भी आप इसको क्लैश कर सकते थे, एक गोदावरी दी हुई थी, एक आपका सिंधु दिया हुआ था, ठीक है, एक आपका नर्मदा दिया हुआ था, एक आपका उत्तर प्रदेश की गंगा दिया हुआ था। अब आप आसानी से यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि दक्षिण में कौन सी नदी बहती है, तो वो आपकी गोदावरी ऑप्शन दिया था, गोदावरी आपका आंसर हो जाएगा। गोदावरी से एक प्रश्न और बनता है, देखिए एक्स्ट्रा फैक्ट में, तो त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर जो है वो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, ये आपको याद रखना है। माधव राष्ट्रीय उद्यान कुछ लोग कह रहे हैं पूछा गया था, कुछ कह रहे हैं नहीं पूछा गया था। अब अगर कह रहे हैं तो हम कवर करा देते हैं, जा क्या रहा है अपना पढ़ने में। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान कौन से जिले में स्थित है? तो शिवपुरी में माधव राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। देखिए तो शिवपुरी शहर के पास ये पार्क स्थित है, ऊपरी विंध्य पहाड़ी का एक हिस्सा है। पार्क मुगल काल, पार्क ग्वालियर के मुगल सम्राटों और महाराजाओं का शिकारगाह हुआ करता था। प्रश्न बना है कि इनमें से कौन सा ऐसा पार्क है जो सिंधिया राजघराने का शिकारगाह या फिर मुगलों का शिकारगाह हुआ करता था? तो वो आपका यही माधव राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, इसे उन्नीस सौ अट्ठावन में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। चलिए साइंस पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जैव ईंधन है? तो बायोडीजल ऑप्शन में था, बायोडीजल आपका जैव ईंधन है। कुछ अन्य जैव ईंधन देख लेते हैं, तो एथेनॉल, मैथेनॉल, जैव डीजल, बायोगैस, ब्यूटेनॉल और लकड़ी, ये सारे जैव ईंधन के अंतर्गत आते हैं। वीडियो को लाइक कर देना मेरे भाई अगर लाइक नहीं किया है तो, है ना। ओजोन परत के द्वारा कौन सी किरणों को सोख लिया जाता है? तो पराबैंगनी किरणों को सोख लिया जाता है ओजोन परत के द्वारा। इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। सीएफसी गैस निकलती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसको कहते हैं, ठीक है। और ये आपका एसी वेसी जो होते हैं, रेफ्रिजरेटर जो होते हैं, इनमें से ये गैस निकलती है, ठीक है। इसकी वजह से त्वचा से संबंधित रोग हो जाते हैं, ये सब आप जानते हैं, ठीक है ना। समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने का हम प्रयास करते हैं, ज़्यादा समय हम आपका नहीं खींचना चाहते, इसीलिए आपको वीडियो की स्पीड बढ़ाने की जरूरत नहीं है, हम उतने स्पीड में खुद ही बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए, निकट दृष्टि दोष के निराकरण के लिए कौन सा लेंस उपयोग में लाया जाता है? तो अवतल लेंस का यूज किया जाता है निकट दृष्टि दोष को जो है निराकरण के लिए। देख लीजिए, तो उपयुक्त फोकल दूरी वाला, उपयुक्त फोकस दूरी वाले अवतल लेंस से युक्त चश्मों का प्रयोग निकट दृष्टि दोष को सुधारा जाता है। अब ये निकट दृष्टि दोष देखने में निकट का दोष लग रहा है, लेकिन इसमें निकट की वस्तुएं दिखाई देती हैं, दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। वहीं दूर दृष्टि दोष की बात करते हैं तो दूर की वस्तुएं दिखाई देती हैं, निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए ये प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कि निकट दृष्टि दोष में कौन सी वस्तुएं दिखाई देती हैं, तो निकट की दिखाई देती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सूर्य की रोशनी विटामिन के प्रश्न बन रहे हैं।
तो साथियों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और कंप्यूटर और प्रबंधन की भी वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, साथ ही साथ में इंग्लिश का भी वीडियो अपलोड कर चुके हैं जो 15 मार्च से अब तक प्रश्न पूछे गए थे। ये वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों तक इसे वायरल कर दीजिए। धन्यवाद।